हेलो एपरिवन मैं मितुन सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छी होंगे यहां से आप देख पाओगे भारती रास्टियां दोरन के सबसे महतपुर्ण सवाल जो है आपके लिए मैं लेकर आया हूँ बिहार सिख्चक भरती 3.0 के लिए और इसमें तोटल 500 प्रसण है याद रखेगा टोटल 500 कोशिटन आपको इसमें देखने को मिलेगा याद रखेगा सिकवेंस को आप đगनौर करना है आपको सिकवेंस लाइक कर देना इस वीडियो को ताकि और लोगों तक ये वीडियो पहुँचे और जाद से जाद आपने दोस्तों रिष्टेदानों तक सेयर करें साजा करें ताकि वो भी जो है एक बहतरीन और इंपोर्टेंट वीडियो को देख पाएं तो चलिए सुरू करते हैं इस वीड पले आप लोगों से बस चोटा सा रिक्वेस्ट है वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और लोगों तक इसे पहुचाने में जो है मदद करें मेरी तो प्लीज इसे लाइक करें और लोगों तक पहुचा है तो जलिए वरी फर्स्ट कोस्चन से इसकी सुरुआत कर देखिए भगत सिंग का जो असमारत है वो तो मैं आपको सिधा अगर बताऊं तो फिरोजपूर में है लेकिन इतना जान लेने से आपका काम नहीं बनेगा भगत सिंग के जो परम मित्र थे बटुके स्वर्दत उनके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे उससे पले मैं आपको इनके गाओं मांगे 12 गाओं और तब जाकर जो है फिरोजपूर का जो हिस्सा है जहां पर इनको दपना आमीं जो है इनका इसमारक बना था भगत सिंग का तब ये जो है पाकिस्तान भारत को देने के लिए राजी हुआ तो ये तो हुई फैक्ट वाली बात और अगर मैं त मिस्सजण है तो हुसेनी वाला एक जगा जो क्या पर पढ़ता है फिरोजपूर में पढ़ता है जहां Hospital से आते थे तो हुआ क्या इन को इनको बार जेल में भेज दिया गया था वहां से वो क्या हुए आजाद हो गए 1946 में जब सब को छोड़ा जा रहा था तो इनको भी छोड़ा गया यह जब घर वापस आए तो पता चला इनके घर में कोई भी सदसी नहीं बचा है सारे लोग जो है सारे लोगों की हत्या कर दी गई अंग्रेज अधिकारियों के द्वा बार जाने की कोशिज करे इन्होंने की कुछ आर्थिक साहता जो है इनको दी जाए भारत आजाज हो चुका था और यह जो है लड़ाई में इन्होंने पार्टिसिपेशन भी करी थी लेकिन नहरू जी इनसे मिलने के लिए राजी नहीं हुए और फिर इन्होंने सडकों पर सबजी भेची इन्होंने और फिर आगे भी देखो सबजी बेचने के अलावा इन्होंने बिस्किट बेचा और फाइनली जो करपुरी ठाकूर जिनके बारे में आप जान रहे हो कि इनको भारत रतन दिया गया है इसी भारत रतन ने देखी एक अच्छा काम किया कि इनको ब सबसे पहले ये जान लो कि फिरोजपूर के बारे में मैंने आपको बता दिया भगत सिंग का समारक आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा अब देखिए इनकी जो इन्होंने जो है दो important important काम किया था जिनके बज़ासे जो है इनको ग्रिप्तार किया गया था पहला बात है इन्होंने साइमन को ये मारना चाहते थे साइमन को पता ही ये गोल अब देखो यह हुआ क्या, इसकी हत्या की वज़ा से इनको फांसी दी गए थी, दूसरा इन्होंने जो है काम किया था, भारत के लिए वो क्या किया था, इन्होंने जो है दिल्ली में बम कांड किया था, एसेंबली में इन्होंने बम फेका था, हाला कि उस बम से किसी को कोई नुक्सान नहीं था, यह सिर्फ एक धुए वाला बम था, यह सिर्फ एक विरोध substantially करने का तरीका था, एक और कहान इसके बारे में आपको बता दू इस बम-कांड के बारे में, तो देखी इस बम-कांड में न, दो बाते हुई थी, मैं आपको बता देता हूँ इसके बारे में इस बंकार्ण में हुआ क्या पहले जो है दिल्ली एसेम्बली में किसी को भारतियों को परवेश पे रोक लगा दी गई थी भगात सिंग ने क्या किया ये सिक धर्म से बिलॉंग करते थे तो इन्होंने जो है अपने बाल काटे और फिर उन्होंने एक फोटो भी खीचाई और उसके बार हैट पान कर वो अंग्रेज बनकर वापस लोटे और वहाँ पे असेम्बली में इन्होंने परवेश किया और बा मुकदमे में सरकारी वकील था तो देखिए ये सरकारी वकील क्या करा था अंग्रेजों की ओर से लड़ा था इसका नाम देखिए सबसे पहले कुछ कुछ कोशन जो है जो के एक्जाम में बार बार पूछे जाते हैं सबसे पहले काकोरी कांट का नाम जो है अब बदल दिया 1925 में कब किया था तो 1925 में किया था इस बात का आपको ख्याल रखना है 1925 में किस ने करा था हिंदुस्तान रिपब्लिक असोसियेशन ने जो है ये एच आरे ने जो इसके उपर जो है एक्शन प्लान तयार किया था और अब जो इस क्रांतिकारी जुड़े हुए थे इस ये कथन दिये गए हैं किसके बारे में वीडी साबरकर के बारे में आपको पढ़ना है और बताना है कि इनमें से कौन सा कथन सही है देखिए अबनव भारत की इन्होंने करांतिकारी संगठन के स्थापना की बिलकुल की थी इन्होंने और इनके भाईने मिलकर की थी भारती राष्टबादियों को प्रेरित करने के उध्यस्य उन्होंने मेजनी की जीवन लिखी बिल्कुल सही बात है, दोनों बातें बिल्कुल करेक्ट है, इन्होंने भारत का सवतंतरता संग्राम 1857 के नामक पुस्तक लिखी, जो 1857 के विद्रों को एक राष्ट्रिये वादी दिर् समुद्र में बिल्कुल सही बात है, तो चारो ऑप्सन क्या है, आपका बिल्कुल absolute correct है, तो answer क्या हो जाएगा, option number A आपका क्या होगा, correct answer हो जाएगा, A के साथ आपको आगे बढ़ना था, चलिए आगे बढ़ते हैं, बाल गंगा अथर तिलक को लोकमानी का विशेशन किस आंदोलन के दोरान दिया गया, तो देखिए इसका answer हो जाएगा, option number B, क्रांती कारी आंदोलन के दोरान, लेकिन अगर मैं इसको to be precise कर दो तो चीज़ें और अच्छी हो जाएगी, ये कर ना आंदोलन था, कर ना आंदोलन, कर यानि की tax, क्यार का मतलब क्या हो गया, tax, और क कर ना आंदोलन का क्या मतलब है, ये समझे लो आप, actually, बंबई में, तब बंबे का आज आता था इसे, बंबे में जो है, अकाल पड़ा था, और अकाल पढ़ने के कारण जो है, लोग tax देने से मना कर रहे थे, ये तो tax लेना ही चाह रहे थे, ठीक है, तो इस कारण से जो है इनको लोकमानी का जो है title मिला था, ये तो हुई पहली बात, दूसरी बात देखिए, 1908 से लेकर के, 1904 तक ये मांडले जेल में थे, कहां थे, ये भी याद रखिएगा, मांडले जेल में ये थे, जो की कहां पर पड़ता है, बर्मा में पड़ता है, मांडले जेल में रहते इन्होंने गीता रहसी नामक पुस्तक की रचना की थी और ये गीता रहसी कहां से आया ये भी समझ लो खुदी राम बोस को जब फांसी पे लटकाया जा रहा था सबसे कम उम्र के वेक्ती या भारती सोतनता सेना ने जिनको फांसी पे लटकाया गया तो इन्होंने जो है अपने गले में फंदा खुद डाला था और आखरी एक्छा जब इनसे पूझी गई तो इन्होंने कहा कि मुझे गीता का पुस्तक लाकर दे दो और इन्होंने अपने हाथ में पकड़ा और फांसी पे ये हस्ते हस्ते जूल गए तो बालगंग अधर तिल और JSSCN की बिहार जारकंड वाले एक्जाम में बार बार पूछा जाने वाला सवाल है मुझे परपूर जो कि अभी बिहार में है किंग्स फोर्ट की हत्या का प्रियास कब किया गया देखिए प्रियास से ही आपको समझ में आ गया होगा कि ये मरा नहीं था ये मरा नहीं थ एक्चुली इसके जगह पे जो सहयोगी की पत्नी और जो बेटी थी उसको बम लगा और ये दोनों काल के गाल में समा गए थे अब ये काम किया किसने था तो खुदी राम बोस और प्रफुल चंद चाकी ने किया था और याद रखिएगा जो प्रफुल थे ये इन्होंने क्या प्लान बनाया इन्होंने बोला कि ये जो है क्या होंगे ये कोशिस करेंगे कि किसी तरह से इसको मार दिया जाए और अगर य बतार करके बाद में फांसी दे दी गई और ये काम कहां पे किया गया था तो ये बहुत important है इन्होंने जो है मोकामा जो कि अभी भी आपका railway station है मोकामा के पास जो है इन्होंने अपने आपको मारना जो है प्रेफर करा था पसंद करा था तो याद रखेगा ये question बहुत बहु जाए तो आपको बताना है कि ये जो है हत्या का प्रियास उनिश्व नौ में किया गया था भी इसका क्या होगा सही answer हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं सोतंतरता आंदोलन के क्रांतिकारी का पहला महतपुर्ण सहांसिक कार बर्रा डेकेटी कहां पे किया गया था तो द अंकवादी जो है ऐसी activity करते हैं कि वो पैसा लेकर खुद ले जाते हैं लेकिन यहाँ पे जो भारती सोतंता सेनानी थे ये क्या करते थे अमीरों से लूट कर पैसा अचलि उन अमीरों से जो की बिटिसर्स के साथ में रहकर काम किया करते थे तो देखिए पुरवी बंगाल में इन्होंने ये कांड को अंजाम दिया था और किसके द्वारा किया गया था तो याद रखेगा धाका अनुसीलन समिती के द्वारा चलिए अगले सवाल के और मलोग बढ़ेंगे वह कौन थे जिन्नोंने अनुसीलन समिती की अस्थापना की थी तो देखिए इसका सही गोस के जो भराता है उनका नाम आपको पता होना चाहिए उनका नाम था बारिंद्र गोस दोनों ने मिलकर जो है अनुसीलन समिती की अस्थापना करी थी इसका क्या मोटो था क्या मोटीव था तो इनका कहना था खून का बदला खून यानि कि अंग्रेजियों को उन्ही के भासा में समझाना होगा और उन्हें जो चुन-चुन कर मारना होगा ठीक है तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा यहां से देख लो वो कौन थी जिन्होंने अनुसीलन समिती की अस्थापना की तो बारिंद्र गोस और भुपेंदर नात दत अगला सवाल देखे क्या है ब यो जवाब आप अनुसीलन समिती इसका नाम क्या था अनुसीलन समिती यह जो है आपको याद रख लेना है एक और कोश्षण है जो मैं आपको बताना चाहता था यहां पे देख लो यह जो नरेंदर गोशाई है यह कोश्चन भी एक्जाम में पूछा जा सकता है आप से न योगांतर नहीं योगांतर होगा ये क्या होगा योगांतर अब देखिए पूछा गया है कि योगांतर पार्टी का नेत्रितु किसके द्वारा किया गया था तो देखिए इसका जो नेत्रितु है जतिंदरनात मुखरजी के द्वारा किया गया था इनको जो है बागा जतिन भी कहा जाता है, इन्होंने जो है, एक बाग को लड़कर जो है, उसे मार दिया था, इसलिए इनको बागा जतिल, और एक मूवी भी इस पे बनने ही वाली है, तो फिलाल देखिए, एक्चलि इस पार्टी का नाम आप पार्टी नहीं, समीती समझो, ताकि आप चीजों को समझ पाओगे, देखिए, इन्होंने जो है, निउस पेपर निकालना सुरू किया, पर सबसे पहले, फिर इन्होंने मैगजिन निकालना सुरू किया, और ये काम क्या करते थे, यहां पे जो है, ये क्रांती कारी गत्ति भीति किया करते थे, भारत को आजात कराने का प्रेतन किया करते थे बारेजन घोष और भुबेंदर दांत दत मिलकर और बाद में जो है इनको गिरबतार कर लिया गया आगे बढ़ते हैं निमलिकित मैंसे किसने बड़ी बुधिमानी के साथ अलिपूर सन्यत्र मामले में अरविंद घोष का बचाप किया तो देखिए अरविंद घोष यह एक मात्र ऐसे सोतंता से नानी थे जिनका जन्म जो है 15 अगस्त को होता है तो प्लीज इसे भी याद रखिएगा एक्जाम में पूछा जा सकता है अठारसो बहत्तर में जो है इनका जन्म हुआ था अठारसो बहत्तर में यहां तक बारते आपको समझ में आ गई होगी अ और इनको फसा दिया गया और अब जो जिसकी सरकार जो है वही उसी की पास समझी जाएगी तो जो नेदा जी सुभासचंद्र बॉस के राजनिति गुरू थे चित्रनन दास इन्होंने इनको बचाया यह इसका सही जवाब होगा अगला सवाल देखो क्रांतिकारियों के एक गुप्त समाज अभिनव भारत का जो है गठन किसके द्वारा किया गया तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा नासिक में जो है किया गया था दो भायों को दो भायों ने जो है इसके स्थापना करी थी एक का नाम है दामोदर दास सॉरी दामोदर दास नहीं उसे बोल थी और देखिए पाला ये जो है इन चीजों को आपको ध्यान में रख लेना है परफुल चंद चाकी ने देखिए मौकामा पे जो है स्टेशन पे अपनी ई लीला समाप्त की थी अपने को खुद को जो है कटार मार ली थी यह भी जो है इंपोर्टेंट बात है तो इसे याद रखेगा खुदी राम बॉस जो की 18 साल में या 17 साल में सबसे कम उमर में जो है इनको फांसी की सजा सुनाई गई थी और हाँ एक और बात बीर कुवर सिंग जो की सबसे अधिक उमर वाले वेक्ति थे जो की सहीद हुए थे और पहला सहीद कौन हुआ था भारती राष्टी एक दामोदर्दास ने की थी और इस मित्र मेला संग का जो है नाम एक्चली जो है इसकी सुरुवात कब की गई थी वो आप याद रख लो 1904 में जो है इसकी स्थापना की गई थी समझ रहे हो मेरी बात को अभी नव समिती और इसका जो है नाम पलयाला भुआ करता था और यहां पे देखो एक और ओप्सन है स्याम जी क्रिशन बर्मा इन्होंने क्या क्या इन्होंने जो है इंडियन हॉम रूल एसोसीशन के अस्थापना करी थी यहां तक बातें समझ में आ गए और जो गदर पाटी के अस्थापना है लाला हर्दियाल और सोहन सिंग भाखना के द्वारा की गई थी पूछा गया है गांधी जी का अगेंस में ये गए थे उन्होंने गांधी जी का विरोध किया था किसने वीडी शावर कर ने पता नहीं क्यों किया था लेकिन किया था और बाद में इन्होंने एंग्रेजों से माफी नामा भी मांगा था आगे बढ़ते हैं राष्टिय पुरुसकारों की अबदी में जिस घटना में पुल्सकारों के बीज थे, एक्चली बोई गए थे, यहाँ पर आप बोई लिख दोगे, बोई गए थे और अंततर देश का विभाजन कराया गया था, अब देखिए ये अगर इसमें एक और आप्शन E जोड़ा जाता और All कर दिया जाता तो ये आणसर All हो जाता, 1906 में मुसलिम लिख किया स्थापना हुई और मुसलिम लिख तो अलग से देश चाही रहा था, बंगाल का विभाजन भी हिंदू और मुसलिम के आधार पर किया गया था, अंग्रेजों के द्वारा, भले उन्होंने कहा कि बंगाल बड़ा है, लेकिन रि खलामत आनलवकुण उन्होंने समर्थन दिया था, यहां पर गलत लिखा गया है, अब देखी, यह सभी ओप्सन क्या है, करेक्ट है, इस बज़ा से जो है, लेकिन अगर इन में से सब से करेक्ट जो है, पूछा जाये, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, आप ऐसा मत क करो, इसे जो है, इही समझ लो, इसे जो है, इही समझ लो, और इसे सभी को करेक्ट कर लेना है, आगे बढ़ेंगे, दिल्ली में, उनके राजकिये प्रवेस के आफसर पर बम फेका गया था, दिल्ली में, किसके राजकिये प्रवेस पर जो है, उनके उपर बम फेक दिया ग उप बर था उसी दिन ये जो है हाथी पर मस्त सवार होकर निकर रहा था अब देखिये क्या हुआ हाथी पर जैसे ही बंप फेका गया ये तो कूद गया लोड़ हौडिंग कूद गया और ये बच गया लेकिन इसका जो महावत था महावीर सिंग वो मारा गया मारा गया कौन मारा गया ये भी नाम important है मावर इंपपोटेंट है important बात है हाथी से कूट कर ये बच गया अब देखे इसकी हत्या की साज़ можно किस ने करी तो देखे गरम दर के जो एक नेता थे रास भिहारी boss रास बिहारी बोस उन्होंने जो है इसके बारे में जो है इसको मारने का जो है सारा प्रोग्राम किया था इसने रास बिहारी बोस ने अब देखिए इन्होंने किसको किसको अपने काम में लाया तो देखिए बसंत विस्वास को इन्होंने जो है अपने काम पे लाया उसके अल किरालदानी कॉलकाता से दिल्ली अस्थांतरित की गई थी तो देखिए की गई थी पूछा गया है इसलिए 1912 इसका सही जवाब होगा लेकिन घोसना 1911 में की गई थी गोसना 1911 में की गई थी बोला गया था कि एक एपरिल को जो है 1912 को जो है इसे दिल्ली जो है दिल्ली को ज इतनी एक्टिविटी हुई कि 1927 में जाकर ये काम पूरा हुआ कब 1927 में और ये एनॉंसमेंट कब किया गया था तीसरे दिल्ली दरवार में जब जॉर्ज पंचम और उनकी वाइफ मेरी आई हुई थी तीन बार दिल्ली दरवार का आयोजन किया गया है ये भी आप याद तो देखिए ये बात सही है सबसे पहले आरारांदूलन के बारे में थोड़ी बहुत आपको जानकारी होनी चाहिए देखिए आरारांदूलन में क्या हुआ कि जब मुसलिम लीग बनाई गई गई न तो सारे पदों पर सारे पदों पे कौन जो है काविज हो गया सिया इसका सही जबाब क्या हो जाएगा ए और ये जगा का नाम है अहरार इसलिए यहाँ पर इसके खिलापत में बोला गया था किनों ने आवाज उठाई थी मुहम्मद अली ने इसके अगेंस में आवाज उठाई थी हसरत मुहानी ने इनके खिलाप में बाते उठाई थी तो बहुत important सवाल है याद रखेगा लेकिन यह अमीन के पद पे कारियरत थे थे नहीं था इसे मैं respect नहीं दूँगा क्योंकि अंग्रेजों का यह पालतु कुत्ता हुआ करता था और अंग्रेजों के बारे में जो है यह अंग्रेजों के जो narrative है यानि कि अंग्रेजों की जो बा ओँगा है चक मंडल बनाय जाने का परवल विरोद कीया बिल्कुल गलत बात है यह ऐसा कुछ नहीं हुआ था ऐसा क्यों क्योंकि muslim league के के स्थापना ही हुई थी अलग muslim राष्ट बनाने के लिए तो यह विरोध क्यों करेंगे विरोध तो congres वाले भी कर रहे थे तो इस आपका सही जवाब क्या है, नहीं पूछा गया है, इसलिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, option number C, अब देखिए, बरकतुला और मौलाना अब्दुल सिद्धी ने काबूल में भारत की सरकार बनाने की गठन करने वाले में से दो लोग थे, तो देखिए, महेंद्रनाथ इन्वर्सेटी के स्थापना नरेल्न मोदी ने करी थी, महेंद्रनाथ राष्टपती बन गए थे, और बरकतुला जो है, यहाँ पे सिंधी काबूल में जो है, क्या बन गए थे, पधान मंत्री बन गए थे, और उन्होंने का कि हम लोग दो ही लोग मिलकर सकार चलाएंगे, बात की बाते हैं, आगे बढ़ते हैं, 1906 में मिंटों से सिंवला में मिलकर मुसल्मानों के सिस्टम अंडलने क्या परातना की थी, तो देखिए, मुसल्मान हमेशा से चाहते थे कि किसी तरह से अलग राष्ट बन जाए, उस समय के जो मुसल्मान नेता थे, वो चाहते थे कि किसी तरह से अलग देश बन जाए, और इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, मुसल्मानों के लिए अलग इलेक्टराट की अस्थापना की गए थी, तो किस के द्वारा किया गया था, आधाखा के द्वारा किया था, और फाइनली दे कब दिया गया, 1909 में मारले मिंटो विज़ा में पूछा जाएगा, दूसरी बात, इसका headquarter जो है, सबसे पले लखनाओ में बनाया गया, लखनाओ में इसका headquarter बनाया गया, और लंदन में भी इसका headquarter बनाया गया था, याद रखेगा, दोनों बाते जो हैं बहुत important है, इसे भी याद रख लेना है आपको, चलिए, यहां पे पूछा गया है, अस्थापना कहां हुई थी, तो देखिए, इसके अस्थापना, wait a minute, 1906 में मुस्लिम लिख की अस्थापना जो है, कहां पे हुई थी, धाका में हुई थी, यह रहा, option D, लेकिन headquarter पूछा जाए, तो headquarter आपका कहां होगा, लखनोव में और अगर विदेश में पूछा जाए, तो लंदन होगा, 1907 में मुस्लिम लिख का वार्षिक अधिवेशन कहां हुआ था, तो देखिए, वार्षिक अधिवेशन जो है, यह कहां कहां हुआ है, मैं आपको पहले बता दू, सबसे पहले करांची में हुआ, आइच्चलि, यहां पहला होना चाहिए, यहां पहला छूट गया है, पहला आदिवेशन कहां हुआ था तो नागपूर में, इसे भी आप पैन पेपर पर नोटण कर ली से, तो इसका answer क्या है option number B के साथ आप लोग जाओ के याद रखिए का अधिवेशन से एक और बात जो है एक्जाम में जो है question पूछे जाते हैं इस तरह के सवाल वो क्या है अलीगड़ और आगरा में कभी भी Congress ने अपना अधिवेशन नहीं किया था लेकिन Muslim League के द्वारा इन दोनों जगहों पे अधिवेशन किया गया था ये भी सवाल एक्जाम में पूछे जाते हैं अखिल भारत ये Muslim League के अस्थापना किस वर्स हुई थी अभी आपने पढ़ लिया 1907 में अब कुछ और बातों को याद रखेगा Lord Minto ने ब्रेनवास किया था Muslim नेताओं का और ये All India Muslim League के अस्थापना की गए थी Headquarter कहा है मैंने आपको बता दिया ये Headquarter आपको कहां देखने को मिलेगा London में आपको जो है इसका Headquarter देखने को मिलेगा All India Muslim League की और इन्होंने Newspaper कौन सा चलाया था तो याद रखेगा Dawn Newspaper जो है इनके द्वारा चलाया गया था यहां तक सारी बातें आपको समझ में आ गई और Muslim League I mean जो Muslim League था इसके सबसे ज़्यादा जो है बार कहां पर अधिवेशन हुआ है तो याद रखेगा दिल्ली में सबसे ज़्यादा आठ बार अधिवेशन कराया गया था ये भी एक्जाम में पूछा जा सकता है इसे related Muslim League के द्वारा Dawn Newspaper चलाया गया था और दिल्ली में इसकी अस्थापना लखनों में की गई थी न्यूस पेपर Dawn था इसका founder कौन था सली मुला खां याद रखेगा सली मुला खां ये जो है बहुत बार सवाल पूछा जाता है सली मुला खां के द्वारा जो है इसकी अस्थापना की गई थी और ये नबाब थे और ये बहुत प मनना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है ये कतन या ये पंक्तियां किसके द्वारा लिखी गई है तो देखिए लिखा किसी और ने है लेकिन इसे चो है famous किसी और ने किया है तो आप याद रखिए ये question इसलिए मैंने रखा आप लोगों के लिए क्योंकि अभी जो है exam BPSC बहुत सारे exam को conduct करा रही है GSSC भी करा रही है और ये बिहार से सम्दित है ये किसे सम्दित है बिहार से तो याद रखिएगा पटना के सायर थे पटना के सायर थे जिनका नाम क्या था जिनका नाम था बिस्मिल अजीमाबादी बिस्मिल मैं आपको जो है नाम बता देता हूँ और आप जो है समझ कर जो है समझ जाओगे चीजों को देखिए बिस्मिल जो थे इन्होंने जो है इस सायर को या फिर आप इसन पंक्तियों को बोलो, इन्होंने इसकी रचना की, तो जो राम परसाद बिस्मिल थे, इनसे इतने परभावित थे, इन्होंने अपने नाम के पेचे बिस्मिल को एड कर लिया, और यह जो है सायरी इनके द्वारा बार-बार कही जाती थी, तो इसका फिलाल आंसर क्या आँजाएगा, राम परसाद बिस्मिल इसका सही आंसर है, लेकिन अगर मैं बोलो कि इसकी मूल जो है रचना किसने की है, तो याद रखना है आपको बिस्मिल अजीमा वादी, अगर यहां से देखोगे, राजगुरू और भगत सिंग के बारे में तो देखे कु अगले सवाल की हो, अगला सवाल देखो क्या है, अपनी फांसी से पुर्व निमलिखित क्रांतिकारियों में से किसी एक ने पीने हेतु दिये गए दूद को और सुईकार कर दिया गा, और कहा कि मैं अब केवल अपनी मा का दूद लूँगा, तो देखिए जब इनको फांस में फिर से करांतिकारी बनूँगा, और अपनी मा का दूद प्योंगा, अंग्रेजों तुम्हारा दूद में नहीं प्योंगा, ऐसी बात किस ने कही थी, तो याद रखिए, ऐसी बातें कही गई थी, राम परसाद बिसमिल के दौरा, और ये बातें जब ये कह रहे थे, त इसलिए नहीं कि मुझे मरने से डर लग रहा है, इन्होंने कहा कि मुझे जो है, इसलाम धर में जो है, जो बातें कही गई है, उसके according जो है, री बर्त का जो है, कोई स्ट्रक्चर नहीं है, यानि कि फिर से पुनर जनम जो है, यहां नहीं होता है, इसलिए मैं रो रहा हिंदु धर में फिर से पैदा हो जाओगे करांदे कारी बन जाओगे तो सोच कर देखो कैसी उनकी विचार धारा रही होगी इतनी बड़ी बड़ी बातें वो कर रहे थे मौत से ठीक पहले तो इसका आंसर क्या हो जाएगा option number C आपका correct हो जाएगा चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर किसने सचिंद्र सान्याल द्वारा स्थापित हिंदुस्तान रिपाबलिकन असोसियेशन का नाम बदल कर हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपाबलिकन असोसियेशन कर दिया है और 1925 में जब काकोरी कांड हुआ उसके बाद जो है इसे बेन कर दिया गया हटा दिया गया और फिर इसी संस्थाक से जो है मिलता जुलता नाम हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपबलिकन अस्थापना की गए थी कब 1928 में इसकी जो है स्थापना आपको देखने को मिल जाएगी यहां तक सारी बातें केलियर हो गई अब देखो यहां पर जो एक वेक्टी है रास विहारी बोस गरम दल के यह नेता थे 1912 में 1912 में इन्होंने hoardings को बम मारा था और hoardings वही governor general था जब भारत में बंगाल का भी भाजन हो रहा आइमीन जो है बंगाल का फिर से एकिकरन यानि की integration किया जा रहा था देली दरवार में तब यही पे बना हुआ था तो hoardings को मारने की कोसिस किया था किसने रासभिहरी बोस ने और जपान ये चले गए थे hoardings के बंकांड के कारण तो फिलाल इसका जो सही answer हो जाएगा त्रीकड़ी हो जाएगा यानि की चन सेखर आजाद जो है इन्होंने जो है ये काम किया था इसका नाम बदल कर जो है हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिकल रख दिया था ठीक है चली अगले सवाल के और मुलक बढ़ते हैं किसने कहा था दरो दिवारों पे हसरतों की नजर करते हैं खुस रहो अहले बतन हम तो सफर करते हैं सफर का मतलब होता है कि अब हम चलते हैं आकरी अलविदा जो है कह दिया जाएता है तो देखे इसका सही आंसर क्या बजाएगा वाजिद अली साह ने जो है ये बाते कही थी याद रखिएगा वाजिद अली साह के बारे में एक बात आपको जो है जाननी चाहिए वो ये है कि वाजिद अली साह का जो पुत्र था, वो चार साल का था, वो सिर्फ चार साल का था, जब अंग्रेजों ने उसकी हत्या कर दी, क्यों, क्योंकि वाजिद अली साह को जो है, जेल में बंद कर दिया गया था, तो उनके पुत्र को, पुत्र को जो है, सासक नहीं माना जा रहा था रूलर यानि की राजा नहीं माना गया किसके द्वारा बिटी सर्च के द्वारा और जो है इनके पुत्र का नाम क्या था वो भी आपको याद रखना चाहिए विर्गिस याद रख लेना है आपको विर्गिस अलिसा ठीक है ये जो है इनके पुत्र थे अब देखो दूसरी बात एक और है कि वाजी दली सा की पतनी का नाम क्या था तो इनकी पतनी का नाम था हजरत महल याद रखेगा महल जिन महिला के पीछे के नाम में लगावा दिखे आपको तो समझ लेना वो नाचने गानी वाली महिला थी बाद में उनका साधिव विवा राजा के साथ हो गया होगा तो हजरत महल अंग्रेजों के खिलाब लड़ी उसके बाद हजरत महल को जो है इनको नेपाल जाना पड़ा कहां जाना पड़ा नेपाल जाना पड़ा क्यों अंग्रेज जो है इनके पीशे पड़ गए थे जिसके कारण सो है काठमांडू नेपाल में ये जाकर वहाँ पे सरन लेना पड़ा नाना साहब भो भी जो है काठमांडू में जाकर सरन लेना पड़ा था यहां तक सारी बातें तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा देखिए भगत सिंग और बटुकेश्वर दत ने बंब फेका था लेकिन जो सुखदेव हैं ये सुखदेव बाहर में परची बाट रहे थे ये जो है परची बाट रहे थे और उस परची में लिखा था हमारा जो है किसी को नुकसान अह सुखदेव जो थे एक एपरिल को ने बलकी एक एपरिल को जो है ये बंफेकने वाले थे और भगत सिंग का कहना था कि अंग्रेजों की मौत होती है तो हमें कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि ये लोग इसी के लाइक है लेकिन ये जो सुखदेव है ये थोड़े अहिंसा गांधी जी के पदचिन्नों पे चलने वाले ब्यक्ति थे इसलिए इनों ने बोल दिया कि खाली विधान सभा में बंफेका जाएगा जहां पर लोग नहीं खाली बेंचों पे बंफेका गया था यहां तक सही समझ रहे हो आप आगे देखिए और ये जो बटिक्वेश्वर दत थे इसके बारे में भी आपको जानने की जरूत है बटिक्वेश्वर दत जो है बाद में इनको जो है क्या क्यार दिया गया है यहां से आप देख पाओगे देखो बटिक्वेश्वर दत जो है जतिन दास परचा बांट रहे थे यह मैंने बताया और याद रखना है इन सांडर्स की हध्या के कारण इन लोगों ने पहले ही सांडर्स की हध्या कर दी थी जिसके वज़े से इनको फांसी की सजा दी गए थी याद रखिएगा आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर सबसे कम उमर के सहीद कौन थे तो याद रखिएगा खुदी राम बॉस इसका सही मंगल पांडे और सबसे आखरी सहीद पूछ दिया जाए तो आखरी सहीद में आप नाम लिखोगे किसका आखरी में लिखोगे आप तात्या टोपे का नाम लिखोगे तात्या टोपे का जो ओरिजिनल नाम है वो आप नीचे कमेंट करके बताईएगा ठीक है यहाँ तक सार पुबलिक आर्मी के द्वारा ये काम किया गा था, जिसके करता धरता कौन थे, सूरी सेंग, और इनको मास्टर दा के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आपको याद रख लेना है, और मास्टर दा की एक स्टूडेंट थी पृति लता, जो की 20 साल की थी, मात्र 20 साल की थी, औ और दिक्षान समारों के दोरान जो है इनोंने गोली चला दी थी, बाद में इनको जो है अंग्रेजों के दोरा माल दिया गया, तो प्रितिलता पहली महिला थी जिनको जो है सहीद घोसित किया जा सकता है, आगे बढ़ेंगे, अगले सवाल की ओर, मुझभपर नगर में जो है अहमद, S.A. डांगे, सौकत उस्मानी और नलिनी गुपता सेन को जो है किस सणियन्त के लिए कैद कर लिया गया, गिरपतार कर लिया गया इनको, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, आठ कड़ी, कानपूर, सेविक सणियन्त कानट के कारण जो है, इन लोगों को कानट से देखोगे, तो देखो यहाँ पर काकोरी सणियन्त जो है 1924 लिख दिया गया, जो कि क्या है, इनकरेक्ट है, यह 1925 में हुआ था, यह कब हुआ था, 1925 में, हावड़ा सणियन्त कानट 1910 में हुआ है, विक्टोरिया 1914 में, 1916 और 1930 में लाहर दो बार अलग-अलग क कानट हुए थे, लेकिन 1925 में काकोरी कानट हुआ था, और अब देखो इसका नाम बदल कर, काकोरी ट्रेन एक्सन रख दिया गया, क्योंकि हम लोग अपने ही घर में जो है, यह कानट क्यों करेंगे, हम लोगों की मनसा सिर्फ आजादी पाना था, इसका सही जवाब क्या हो बंदूक बो रहे थे और कहा था, कि हम लोग बहुत सारा बंदूक को गाएंगे और अंगरेजियों को मार भगाएंगे, ऐसा किसने का था, भगत सिंग ने बचपन की बाते हैं यह, सोच लो आप, अब देखो, कुछ और चीज़ों को हम लोग देख लेते हैं, तो 1926 में भ बार-बार पूछे जाने वाले हैं, फिर से बार recap करा देता हूँ, दुरगा भावी के नाम सिक इनको जाना जाता है, तो भगवती चरन बोरा, और इन्होंने भगवती चरन बोरा ने बंगा दर्सन और कौन सी किताब लिखी है, बंदी जीवन इन्होंने किताबें लिखी ह बहुत इंपोर्टेंट होता है, निमलिकित मैंसे महिला करांती कारे, दिक्षान समारों में, जेनोंने डिग्री लेते समय, अंग्रेज गवर्नर जो है कुलपती को गोली मार दी थी, एक्शली गोली मारी है, लेकिन इनको गोली लगा नहीं, बीना दास के द्वारा, बीना बीना दास, बहुत इंपोर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा आप, आगे बढ़ेंगे, लाहोर सन्यत्र कांड में, किस क्रांती कारी को फांसी, यहाँ पे फांसी आप कर लो, एक्शली फांस लिखा गया है, फांसी नहीं हुई थी, तो देखें, लाहोर कांड में जो ब बट्यकेस्वर्दत जब इनको जो है, काला पानी के सजावी या वापस लोटे तो इनके परिवार में कोई बचा नहीं था, और बाद में इनको जो है, सबजी और बिस्किट वगरा घर घर जाकर बेचना पड़ा, तब जो है, इनकी जीवन यापन हो रहे थी, खैर, रिकॉर्डेट मुसलिम कौन थे, असपाक उल्ला खां, जिन्होंने वो फांसी से जब प्रोसेस चल रहा था, तो ये रो रहे थे, और इनका कहना था कि मैं फिर से करंतिकारी नहीं बन पाऊंगा, इसका मलाल था इनको, आगे बढ़ेंगे, सूची दी गई है, आपको प्रियोग करते हुए सही करम का मिलान करना है, तो सबसे पहले सही करम जानने के पहले आपको ये जानना होगा कि कौन सा कांड कब हुआ था, तो देखिए, लाहोर में दो बार कांड हुए है, याद रखेगा, 1916 में एक कांड हुआ था पहला और दूसरा 1930 में, पहली बात यहां तक आप चीजों को समझ गए है, काकोरी कांड 1925 में हुआ है, ये बात आपको पता है, और मेरट कांड जो है, मेरट कांड ये कब हुआ है, तो मेरट कांड के बारे में आप जान दो कि ये मेरट कांड जो है आपको देखने को मिल जाएगा आपको, वेटे मिनट, मैं सबसे पहले इसको बिलान कर देता हूँ, देखे, इसका जो जवाब होगा, वो हो जाएगा C, यानि कि, पहले सबसे पहले क्या होता है, लाहर मुकदमा, जो की कब हो है, 1916 में, ठीक है, अब देखो, चौथे नमर पे कौन है, कानपूर मुकदमा, कानपूर मुकदमा कब हो है पर देखो मेरट मुकदमा के बारे में बात करेंगे तो यह सबसे आखरी में 1929 में होता है यानि कि इसका सही जवाब क्या हो जाएगा अगले सवाल की ओर नेक्स्ट कोशन देखो क्या है जेल में भूख हर्ताल के कारण किस सोतंतला से नानी की मिर्ती हो जाती है तो देखिए जतिन दास वो बैक्ति थे जिनकी भूख के कारण की मौत हो जाती है 56 दिनों तक यह हर्ताल करते हैं भूख हर्ताल और फाइनली जो है यह 56 दिनों के बाद इनकी जीवन समापत हो जाती ह 1929 में देखिए इनका कहना था कि जो prisoner हैं यानि कि जो राजणितिक कैदी हैं उनको जो है अलग ढंग से जो आम कैदीों से जो है अलग treatment मिलना चाहिए और इनको जो है ये भी लग रहा था कि महात्मा गांधी को जब जेल से जो है मुखरताल के कारण छोड़ा जा सकता है तो इनको भी छोड़ा जाएगा लेकिन यह ऐसा हुआ नहीं आगे बढ़ेंगे निस्करिय विरोध का क्या जो है सिधान्त जो है किसने इसका परतिपादन किया था तो देखिए अरविंद घोस याद रखिएगा अरविंद घोस बाद में जो है सन्यासी बन गए अरविंदो आस्राम दी आपको अभी भी देखने को मिलेगा कहां पे पांडिशेरी में तो अरविंद घोस के जो भाई थे वारिंदर घोस वो जो है बिल्कुल अलग थे इनसे एक और नाम है विबेकानंद उनके जो भाई थे वो भी जो है वारिंदर डत वो भी बिल्कुल अलग थे वो भी जो है बिल्कुल अलग थे और दोनो भाई जैसे कि दोनो आध्यात में से जुड़े वे थे का बिरोत कीजिए जेल हो जाएगी या फांसी हो जाएगा ऐसा आपको सोचना नहीं है इन्होंने देखिए अरविंद घोस ने जो है आस्रम वगेरा किया स्थापना की और ये जो सावित्री भाई फूले जो चुआ छूत के खिलाब आवाज उठा रहे थी उन्हीं के उपर एक किताब इन्होंने लिखिया और एक न्यूस पेपर भी इन्होंने लिखा जिसका नाम है बंदे मातरम और बंदे मातरम न्यूस पेपर के कारण जो है इनको अंग्रेजों के द्वारा ग्रपतार भी किया गया बंदे मातरम अख़बार जो इन्होंने लिखा अंग्रेज इनके दफ्तर में पहुंचे और इनको ग्रिप्तार करके ले गए क्यों कि वहाँ पे बोला जा रहा था कि ये जो है हत्यार वगएरा आर्म वगएरा बना रहे हैं लेकिन ये वहाँ से फिर फाइनली जो है इनको बचाया जाता है और इसका सही आंसर क्या होगा डी होगा चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर जतिन दास किस आरोप में बंदी बनाय गए तो सबसे पहले जतिन दास के बारे में कुछ चीज़ें आपको जाननी चाहिए जतिन दास ने एक बार बाग को मार गिराया था जिसके कारण इनको बागा जतिन भी कहा जाता है और किस आरोप में इनको बंदी बना लिया गया था ये सवाल आपसे पुछा जा रहा है तो देखिए लाहोर सनियत जो की 1930 और 1916 दो अलग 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 टाइम में हुआ है दो अ यानि कि जिनको सूरी सेन भी कहा जाता है इनके द्वारा जो है इन ही के स्टूडेंट को इन्होंने अपने स्टूडेंट को क्या क्या तयार किया और फिर जो है चटकाओं में 1930 में हत्यार वगएरा लूट लिया था आगे बढ़ेंगे काकोरी केस के अभ्यूक्तों का बच सामिल थे इसका भी ख्याल रखना है आपको और तोर मदन मोहन मालविय भी यहां पर सामिल थे लेकिन महातमा गांधी ने जो है महातमा गांधी यहां पर सामिल नहीं थे महातमा गांधी तो बिरोद कर रहे थे इनका कहना था कि जो सत्योरा हिंसा के मार्ट पने चलेगा उस उसे जो है कॉंग्रेस में कभी जगा नहीं दी जाएगी, तो यहाँ पे देख लो, यह पूछा गया है अधिक्षिता, यानि कि प्रसिदेंसी किसकी थी, तो गोविंद वल्लब पंत की थी, 20 का क्या होगा, सही जवाब था, इनकी अधिक्षिता में और भी लोग जुले थे, जिसमें की, जवालाल नहरू के पिता, मोतिलाल नहरू, मदन मोहनमाल भी हिंदू महासवा के, वो भी यहाँ पे सामिल थे, लेकिन गांधी जी ने कुछी नहीं कहा था, यहाँ पे, आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की और, आपको जो है कूट को मिलाना है, चटगाउं, सस जो है किसके दोरा किया गया था, तो देखोगे आप, काकोरी जो है, सनियत जो किया गया था, वो किया गया था, रामपरसाद बिसमील के दोरा, यानि कि इसका option क्या होगा, 4 correct हो जाएगा, इसी तरह से आगे आप बढ़ोगे, तो लाहोर सनियत जो है, जतिन दास के दोरा कि की थी तो 1, 2, 4, 3 अगर वैसे देखोगे तो इसका अंसर क्या हो जाएगा 3, 4, 2, 1, 3, 4, 2, 1 कहाँ है option number C में होगा, C का जवाब सही है आपका, आगे बढ़ेंगे निम्लिकित क्रांति कारियों के G1 के अंत के कारण, यानि कि इनकी जो मिर्तिव है या फिर इनका जो अंत है वो किस कारण हुआ था, तो जतिन दास भूखरताल के वज़े से, तो देखिए A का 2 कहाँ कहाँ है तो देखो ये option, ये option मा की ये दोन option को आप क्या कर दो, खतम कर दो अब आगे बढ़ो, चंद सेखर आजाद ने क्या पाए, ऐसी बात कौन करा करते थे चंद सेखर आजाद, तो इसका भी answer क्या हो जाएगा मुटबेड के दोरान, यानि कि इसका answer third हो जाएगा, देखो फिर भी यहाँ third हो जाएगा यानि कि एक और option आपको देखना होगा भगत सिंग, भगत सिंग को फासी होई थी तो इसका answer क्या हो जाएगा, option number four अब देखो, यहाँ पे यह B वाला जो option है बिल्कुल correct है, और कलपनादत कलपनादत बहुत important है, इनकी भी मिर्तियू जो है, आज इवन का रावस के कारण हो गए थी, तो यह answer क्या होगा, आपका B correct हो जाएगा, याद रखेगा, यह बहुत important, important सवाल है जो की बार-बार exam में पूछे जाते है अब चलिए question number 21 की और हम लोग बढ़ेंगे, 21 में देखो क्या question पूछा गया है, नीचे दिये गए संगठन को जो है, आपको वेरिता के according जो है, मिलाना है, लिप्त देखो यहां क्रांती कारी गती विधी देखो, क्रांती कारी गती विधी के बारे में political जो संस्था है उसके बारे में आपको नहीं चुड़ना है, तो यहां पे देख लो क्रांतिकारी गतिविधी जो है किसके किसके दोरा की गए थी तो देखो अभिनाव भारत और अनुसिलन समीति जो है ये थोड़ी सी जो है गरम दल के वाले लोगों की ये जो है संगठन था, इन लोगों के द्वारा अंग्रेजों को मारने वगरा के बारे में विचार किया जाता था A और 1 और 2 जो है इसका क्या होगा, option correct हो जाएगा B इसका right answer हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर, सुची 1 को सुची 2 से मिलाना है आपको चटगाउं आर्मरी रेड किसके द्वारा किया गया था ये आपको पता है, अभीनव भारत अब्यसी बात है, ये जो है विक्रम दामोदर दास के द्वारा किया गया था तो इसका answer क्या हो जाएगा, B ये तो मिल गया, अनुसीलन समीती और कुका अंदोलन कुका अंदोलन किसके द्वारा किया गया था तो देखिए कुका अंदोलन जो है ये देखो, चटगाउं आर्मरी कांड जो है कलपना दत, जो की सुरिसेन दत की जो है, सिस्चा थी, स्टुडेंट थी उनके द्वारा ये किया गया था अब देखो, अभीना भारत मैंने भी आपको बता दिया इस कांसर क्या होगा, थर्ड हो जाएगा अनुसीलन समीती की अगर मैं बात करूँ तो अनुसीलन समीती जो है, अर्विन घोस के द्वारा की गई थी, तो इस कांसर आप यहाँ फोर लिख दो और कुका आंदोलन, जो की गुरु राम सिंग, इनको भगवान का अफ्तार भी मना जाता था, उनके द्वारा की गई थी अब देखो, यहाँ पे, यहाँ बन हो जाएगा तो देखो, 1, 3, 4, 2 1, 3, 4, 2, option एही है एक के साथ आपको आगे जाना था चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर फिर से, जो है, मिलान करना है देखो ऐसे question पूशे जाते हैं, चारी एदर पांच है confusion के लिए, अब देखो क्या हो जाएगा, revolt group की किसने की थी, तो revolt group की जो है, अस्थापणा की गए थी, किसके दोरा revolt group, जो है, suri sen की दोरा की गए थी, इन्हों ने जो है अभी मैंने आप लोगों को पढ़ाया इन्हों ने जो है, आर्मरी चटकाउं आर्मरी लूटा था, तो पहले का आंसर क्या हो जाएगा फाइप हो जाएगा अब देखो पहला का आंसर एक में ही फाइप है देखो एलिमिनेट हो गए सब लेकिन हम लोग आगे भी बढ़ देंगे बी का आंसर क्या है वन है यानिकि हिंदुस्तान रिपब्लिक असोसियान एच आरे की अस्थापना किसके द् ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रस्न की ओर कत्रों पर आपको विचार करना और बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है सुवास चंद्र बॉस ने फारवर्ट ब्लोग के स्थापना की थी बिल्कुल की थी कब की थी 1949 में जब इन्होंने कॉंग्रेस से इस्तिफा बाद में है वहां से यह अध्यक्ष चुने गए थे लेकिन गांदी जी को यह कुछ खास पसंद नहीं आया गांदी जी अपने समर्थन से जो उमिद्वार को उन्होंने खड़ा किया था उसे वो जिताना चाहते थे सिता रमय्या को लेकिन सुवास चंद्र बॉस उनको हरा देते हैं तो राजेंदर परसाद को जो है यहां पर अध्यक्ष बनाया जाता है किसको राजेंदर परसाद को जिसके कारण से सिता रमय्या गुसा हो जाते हैं बोलते हैं कि हमें सिर्फ हाराने के लिए चुनाब लड़ाया जाता है तो 24 का अंसर क्या हो जाएगा दोनों ज अगर कोई भी इस तरह से भी लगा दोगे तो दोनों सही हो जाएगा, लेकिन option के according आपको चलना होगा, दोनों भायों ने मिलकर अभिना भारत की की अस्थापना की थी, और मित्रमेला की भी, हिंदुस्तान Republican Army की अस्थापना किसने की थी, इसका answer हो जाएगा, यह essence अन्या, यानि कि यहाँ पे अगर 2, 1, 4, 3, यानि कि 10 का क्या होगा, 10 का correct answer हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ेंगे, अगले सवाल की ओर, अगला सवाल देखो क्या है, फिर से match the following है, अभिनाव भारत समाच, गदर पाटी, दुखो गदर पाटी, लाला हर्दियाल, बहुत ही आसान है, तो यहाँ पे 2 लगा दो आप, सवराज पाटी के स्थापना किसने की थी, तो देखिए सवराज पाटी के स्थापना जो है, सवराज पाटी के स्थापना ये रहा, C.E.R.D.A.S. जो की सुवाज संदर बॉस के गुरू भी थे, तो यहाँ पे 3 हो जाएगा, अनुसिलन समिती, अरविंदो गोस, यानि की ऑप्सन A हो जाएगा, 1, 2, 3, तो यहाँ अभी नव भारत समाज, यानि की ऑप्सन 4, वीडी सावर कर, तो देखो, 4, 1, 2, 3 कहाँ है, option number D में है, D के साथ आपको आगे बढ़ना था, आगे बढ़ेंगे, लंदन में Indian Home Rule Society के अस्थापना को किस ने शुरू किया था, तो देखिए, Indian Home Rule Society की बात करें, तो याद रखना आपको Sam जी, क्रिस्न बर्मा के द्वारा, लेकिन Indian Home, All India अगर पूछ दिया जाए, All India Home Rule की, तो एनी बिसेंट होगा, लेकिन फिलाल जो आपका अंसर होगा, वो हो जाएगा option number D के साथ आपको आगे बढ़ना था, याद रखिएगा, 1905 में, क्रिस्न जी बर्मा के द्वारा जो है, इसकी अस्थापना, India House में, जो की London में इस्ती थे, वहाँ पे किया गया था, और इसकी सदसी थे, मदनलाल धिंगरा, जिनोंने जो है, गोली मारे थी, किसकी, कर्नल, हट वायरली का, अगले सवाल की और हम लोग बढ़ेंगे, जो किया कोश्चन नमर 28, प्रथम विश्यूद के दौरान सक्रिय होने वाले, गदर क्रांती कारियों का आधारस्थल कहां था, तो इसका सही जवाब हो जाएगा, पश्चमी अमेरिका, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, पश्ची अमेरिका में ये लोग बसे हुए थे, और गदर जो है पले क्या था, याद रखिएगा, गदर जो है पले एक निउस्पेपर हुआ करता था, अगला सवाल देखिए, गदर क्या है, गदर एक निउस्पेपर भी था, गदर एक जो है करांतिकारी सेंगठन भी था, जिसका जो कारियाला है, वो कहां था, सैन फ्रांसिसको, यूएसे में, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, अप्सेन नमबर ए, करेक्ट हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, प्रतम महायुद के दौरान, यानि कि प्रतम विस्युद की बात हो रही है, यहाँ पे, भारत की अंतरीम सरकार, यानि कि जो इंतरीम गवर्मेंट होती है, बनाया गया था, और उसके प्रेसिडेंट राजा महंदर पाद, महंदर प्रताप थे, यह कहां हुआ था, तो यह अफगानिस्तान में हुआ था, और आपको जानकार हैरानी होगी, कि दो ही सदसित थे इस सरकार के, पहले तो राजा महंदर पुद थे, जो कि प्रेसिडेंट थे, लेकिन पी-म जो है, बनाया गया किसको, बरकतुल्ला अंसारी को, और दो ही लोगोंने सरकार बनायती, और मजे की बात यह है, कि साथ अलग-अलग देसों ने इनको मानिता भी दे दी थी, एक्सेप्टेंस भी कर लिया था, और याद रखिएगा, हाल मही अलिगड जो की हादरस में भी बढ़ता है, पियम मोदी ने महेंदर नाथ युनिवर्सिटी के इस्थापना की है, तो यह important सवाल बन जाएगा, जो की exam में पूछा जा सकता है, इसका आंसर यह हो जाएगा, बंगाल विभाजन के समय, बंगाल का लेटिनेंट गवर्नर कौन था, गवर्नर जेनरल आपसे नहीं पूछा गया है, अगर गवर्नर जेनरल पूछा जाता, तो आपको लॉड कर्चन जो है इसका नाम बताना था, ठीक है, लेकिन यहापे पूछा क्या गया है, लेटिनेट गवर्नर कौन था तो देखे इसका सही आंसर हो जाएगा option number A अब बोलोगे आपने answer ही बता दिया तो कुछ detail बगएरा कुछ तो बताया नहीं आपने बिल्कुल बताऊंगा देखिए बंगाल के बिभाजन को आप जो है ऐसे समझ लो किसका बिभाजन दो बार किया गया था कब किया गया था दो बार पहली बार कब किया गया था तो याद रखिगा 1874 में और 1874 में बंगाल को किससे अलग किया गया तो यह भी याद रख लीजेगा असम से जो है इससे अलग किया गया था किसे अलग किया गया था असम से अगर मैं दूसरी बार की बात करूँ तो 1905 में कब हुआ था 1905 में और यहां पे करजन जो कौन था यहां का गवर्नर जनरल था और जो सर एंट्यूज फ्रोजर था यहां का लेटिनेंट गवर्नर था यहां तक सारी बातें क्लियर हो गई अब 20 जुलाई 1905 में और इसकी अनॉंस्मेंट किस सहर से की गई थी वह भी आप याद कर लो प्लीज पेन पेपर पे आप इसे लिख दो बार भार यह प्रसंद पूछे जाते हैं और यह चोड़ा सा फैक्ट है और एक्जाम में आप जो है चौतरफा गिर जाते हो तो प्लीज नौटडाउन करते जाईएगा इसकी शुरू जो एनॉंस्मेंट है वो सिमला से की गई थी कहां से की गई थी सिमला से और विभाजन के समय टोटल जो है 8 करोर की अवादी थी और मैं आपको बताऊं एक और बात यह जो उस में जो बंगाल का विभाजन हुआ था दूसरी पहला पूर्वी बंगाल था, यानि कि पूर्वी बंगाल यहां में लिख देता हूँ ताकि आप चीज़ों को अच्छे से समझ पाओ, पूर्वी बंगाल में मुसलिम आवादी जादा थी, कितनी थी, तीन कडूर की आवादी यहां पे थी, तीन कडूर, और अगर मैं डिटेल्स में explain कर दिया दूसरा सवाल देखो क्या है बंग भंग विरोधी आंदोलन का प्रारंब किस तिति से हुआ था तो देखिए पहला 20 जुलाई 1905 तो देखिए बंग भंग विरोधी को जो है आप ऐसे भी समझ लो बंगाल विभाजन के विरोध में इसकी जो है शुर ठोड़ा लेट आता है तो साथ जुलाईग देखिए 1905 में इसकी शुरुवात हो गई थी याद रखीएगा यहीं पे स्वदेशी आंदोलन की भी सुरुवात हुई थी और जो South India है, वहाँ पे जो है, इसे बंदे मातरम के नाम से जो है, बंदे मातरम के नाम से जो है, इसे जाना गया था, ठीक है, सारी बाते हैं आपने नोट कर लिए होगी, ऐसा मैं उमीद करता हूँ, अब देखिए, कुछ और डेट है, इसके बारे में थोड़ा डिसकस कर ल गया था, सोग दिवस के, क्योंकि जो बंगाल को है, अलग किया गया था, अंग्रेजों के द्वारा, फुट डालो राज करो के नीति के तहत, यहां तक सारी बाते हैं आप समझ गए, अब दखिए, 7 अगस्त 1905, यह तो आंदोलन शुरुआ था, इसका नेत्रित्व किस ने किया था, यह भी एगजाम में पूछा जाता है, आंसर तो यह है, लेकिन नेत्रित्व किस ने किया था, तो S.N. बनरजी ने, S.N. बनरजी यहने कि सुरेंद्रनात बनरजी के दोरा जो है, इसका नेत्रित्व किया गया था, अगर मैं बात करूं, बंबई में या फिर अभ दिल्ली में अगर आपसे पूछ लिया जाए तो दिल्ली के बारे में आप लिख लो सियद हैदर रजा के द्वारा जो है इसकी सुरुआत की गए थी सारी बातें बिल्कुल crystal clear है आगे बढ़ेंगे तीसरे question की ओर बंग भंग के लागू होने की तिथी सोला अक्टवर 1905 को बंगाल में किसके सोजाब पर राकी दिवस के रूप में मनाया गया है किसके बारे में बात किया जा रहा है राकी दिवस के तो देखिए ये जो है रविंत रनाट टैगोर जो की बंगाल विभाजन के बिरोध में थे ये इनके अगेंस में थे और इन्होंने ही कहा कि हम लोग एक दूसरे के हाथ पे कलाई पे राकी बादेंगे और इसका बिरोध क द्वारा आमार सोनार बंगला इसी समय यही सोल अक्टूबर 1905 के आसपास जो है इसकी रचना की गई थी क्या इसका नाम क्या है आमार सोनार बंगला में लिख देता हूं और याद रखिएगा जो रविदना टैगोर है ये ऐसे एक बेक्ती है जिन्होंने दो अलग अलग के लिए राष्ट गान लिखा है भारत के लिए जनगनमन और बंगला देश के लिए उन्होंने लिखा है आमार सोनार बंगला ठीक है और सोदेशी बस्तूओं का इस्तिमाल के बारे में क्रिस्न कुमार मितर जी थे ये सबसे पले इन्होंने कहा कि हम लोग विदेशी बस्त उसको हम लोग जो क्या करेंगे बिरोध करेंगे इनका यही समाचार पत्र था सारी बात यहां तक crystal clear है तो हम लोग क्या करेंगे आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की और अगला सवाल देखो क्या है निमलिकित में से स्वादेशी आंदोलन का आलोचक कौन था और पुर्व सवादेशी अपनाओं के बारे में बात करा था किसने उसके बारे में बात करेंगे सबसे पहले आलोचक कौन था सवादेशी आंदोलन का तो इसका नाम था आर एन टैगोर यानि कि रविनाट टैगोर ने कहा यह बखवास चीज़े हैं ऐसा नहीं करना चाहिए देखिए अ सब का अपना point of view है लेकिन दयानन सरस्वती नाम याद रखेगा दयानन सरस्वती इन्होंने कहा कि ये काम होना चाहिए स्वदेसी को अपनाना चाहिए हमें स्वदेसी भासा के ओपर डिपेंड नहीं हो रहाना है स्वदेसी पहनावे पर ध्यान नहीं देना है दयानन सरस्व अब आप से में एक सवाल पूछोगा, नीचे कमेंट करके जवाब देना है, दियानन सुरस्थी का मूल नाम क्या था, यानिकी इनका वास्तविक नाम क्या था, नीचे कमेंट करके बताईएगा, मैंने आपको बताया, बिटिस बस्तुओं के बारे में जो है, बहिसकार किसने किया था क्रिश्र कुमार मित्र ने नेत्रितु किस ने किया था इस आंदोलन का सुरेंदर नात बनर जी के द्वारा बंगाल में स्वरी हां बंगाल में बिल्कुल कोलकाता में इसका जो है नेत्रितु अगला सवाल देखिए भारती राष्टी कॉंग्रेस को किसने भीख मांगने वाली संस्था बैकिंग इंस्ट्यूट का था ये किसने का था बाल गंगाधर तिलक ने का था बाल गंगाधर तिलक ने और 1806 जब ये मदरास के अधिवेशन में सामिल थे उसी अधिवेशन में ये बाते इनोंने कई थी मदरास के अधिवेशन में अध्यक्ष कौन था दादा भाई नरोजी क्लियर हो गई बाते आगे बढ़ेंगे बंगाल में बिटेन की बस्तों के बहिसकार का सुझाब सरपर्थम किस ने दिया थो देखिए बंगाल में बिटेन के बस्तों का बहिसकार का सुझाब सरपर्थम जो है क्रिस्ल कुमार मित्र ने दिया था यह मैंने आपको भी बताया कि इनका कहना था कि हम लोग बिर्टेन के बारे में बिर्टेन के कपड़े बिर्टेन के बोल चाल के बारे में बात नहीं करेंगे बहिसकार करेंगे अब देखिए एक और मुझे अभी याद आगया बात मैं आपको बहुत समझाना चाहता था देखिए BC Paul ने क्या कहा था Congress के बारे में इन्होंने कहा था कि Congress क्या है बुलबुले की खेल है याने कि इनके द्वारा आजादी मिलने से रही ये लोग जो है सरकार के I mean British के जो है अगेंस जो है कुछ जादा ही जुके हुए है नर्म है इनको सक्त रवये अपनाने का जरूरत है बुलबुले का खेल किस ने कहा था भारती राष्टे Congress को ये कहा था BC Paul ने क्लियर होगे इस सारी बाते चलिए आगे बढ़ेंगे अब देखी ये भी मैंने बता दिया साथ में प्रसंट की और में बढ़ते हैं भारतियों के बिरोध के कारण बंगाल को फिर से कब एकिक्रित यानि कि एकिक्रित यानि कि इंटिग्रेट कर दिया गया जोड दिया गया मिला दिया गया तो ये काम होगा था 1911 में और उस समय देखे दिली दरवार जो है तीन बार आयोजित हुआ है पहली बार कब आयोजित हुआ है तो 1877 में लिटन के समय में यहाँ पे जो गवर्नर जनरल था वो कौन था लिटन था ठीक है दूसरे 1903 में जबकि करजन यहाँ पे था कौन था करजन था यहाँ पे और आखरी बार जो हुआ था जो जो पंचम आये था यहाँ पे यादर कियेगा मैं अभी डेट भी लिख देता हूँ जो जो फिप्त यहाँ पे आयोई थे और यह कब वो था 1911 में और इसी समय में देखो क्या किया गया था कि बंगाल को फिर से इंटिग्रेट यानि की जोड दिया गया था और बिहार को जो है अलग कर दिया गया था उडिशा को भी अलग कर दिया गया था कुछ चीज़ें आप लिख लो पला फटा फट आजादी से पहले उडिशा पहला ऐसा राजे था जो कि भासा के आधार पर जो है अलग हुआ था भासा के आधार पर 1947 से पहले कौन अलग हुआ उडिशा आजादी के बाद जो है आंध्रा परदेश जो है सबसे पहला ऐसाद राज्य था जो कि भासा के आधार पर अलग हो गया था सारी बाते क्लियर है तो आगे बढ़ेंगे लेकिन याद रखिएगा ये जो बंगाल का इंटिग्रेशन है ये 1912 में लागू हुआ था कब एक एप्रिल को एक चार एप्रिल को जो है ये लागू हुआ था क्यों क्यों कि हम लोग इसी दिन financial year मनाते हैं अभी भी इंडिया जो जाएगा option number C याद रखिएगा जो south है मदरा स्यानी की तमिलाडू अभी चन्नई इसे जो है माना जाता है चन्नई का नया नाम है याद रखिएगा चन्नई में या फिर south में जो है south इंडिया में लिख देता हूं ताकि आप चीजों को अच्छे से समझ पाओ south इंडिया मे बारे में थोड़ी बहुत और जानकारी आपको होनी चाहिए बंदे मातरम आंदोलन तो चलो south में माना गया था लेकिन बंदे मातरम के बारे में एक और चीजान लो अगर इसके आगे ओम लगा दिया जाए ओम बंदे मातरम की जो है शुरुवात कहां से हुई थी तो याद जो है दिल्ली में इसका नेतरित किया था बाल गंगाधर तिलक की बात करें तो इन्होंने बंबई में किया था इसका नेतरित अभी के समय का मुंबई अजीत चिंग ने और लाला लाज पातर है तो अनों एक ही जगा से थे कहां से पंजाब से इन्होंने पंजाब में जो ह आगे बढ़े हैं अगले सवाल के हो निमलिकित मैंसे कौन सा ने था कॉंग्रेस के गरम दल से सम्मंदित है गरम दल से देखिए अरविंद घोस हो जाएगा गांदी जी के गुरू एसन बनर जी ये भी कॉंग्रेस के ही नेता थे लेकिन इन लोगों का कहना था कि हम लोग जो जो है 1907 के कॉंग्रेस अधिवेशन में जो है ये दोनों अलग-अलग हो गए थे कब लग हो थे 1907 में और फिर से दोनों कब इंटिग्रेट हो गए तो 1916 के लखनव अधिवेशन में दोनों जो है एक साथ आ गए थे यादर की का ये बार-बार एक्जाम में पूछा जाता है अगला सवाल देखो क्या है भारती राष्टी ये आंदोलन गरम पंतियों के प्रभाव दिन में कब आया देखिए ये कब आया ये बड़ा इंपोर्टेंट सवाल है 1906 के बाद आया था एक्शली जो ये आंदोलन गरम पंतियों के प्रभाव दिन में जो आने वाला था ये कब हुआ था याद रखेगा 1906 में बड़ा ही important सवाल है बार-बार ये पूछा जाता है और देखिए जब मैं पिछला सवाल के बारे में थोड़ी बहुत और जानकर ये आपको देदेना चाहता हूँ देखिए कौन साने तक गरम दल से समंदित था तो इसका answer मैंने आपक जीब थे 1885 में इनके द्वारा ही जोए कॉंग्रेस के स्थापना की गए थी और इसी 1907 के दिविशन में इनको गाली दिया गया और इस बात से सहज नहीं हुए कि इनको गाली दिया गया और इन्होंने अपना इस्तिफा दे दिया और कॉंग्रेस से अपनी राह जूदा कर अगला सवाल देखो क्या है भारतिय मुसलमान समान रूप से उगरबादी आंदोलन की और आकरसित नहीं हो इसका क्या कारण था तो देखे भारतिय मुसलमानों का कहना था कि ये हिंदूओं के अतीत का राग अलापने की निती को नहीं अपनाएंगे यहाँ पर नहीं पूछ दूसरा क्या है उगरबादी नेताओं का मुसलिम विरोधी तिश्टी करन बिल्कुल ये इस बात से मानते थे इस बात को और ये तीसरा कारण भी था कि मुसलिम आकांचाओं के परति उदासिंता का रविया था इसलिए तीनों बातों में मुसलिम एगरी थे लेकिन ये बिलिक देता हूं 18 1920 में और इसी समय महात्मा गांधी के द्वारा इसी दिन जो है भारती रास्टी है असयो गांदोलन की सुरुवात की गए थी तो याद रखेगा गांधी जी के द्वारा किया गया था और कंदे उठाने की बात करूं तो सौकत अलीने जह है यहां पर नाम है सेफद्दुन किचलु के द्वारा इनको अर्थी को कंधा दिया गया था याद रखेगा अगर मैं बात करूं बाल गंगाधर तिलक की जिनकी मिलती हो गए थी एक अगस्त को और 1920 में तो देखे बाल गंगाधर तिलक ने क्या क्या था इन्होंने जो अंग्रेज क्य अगरा फंसन हो था उसमें इन्होंने जो है अंग्रेजोंने अलाओ किया था तो इन्होंने क्या किया इन्होंने गनेश महतसब की सुरुवात कर दी और यहां पे जो है लोगों को एक साथ लाने की कोशिज करने लगे आजात करने की कोशिज करने लगे बारत को और इसी समय जो है गनित महसम में इन्होंने जो है लोगों को एड करने की कोशिस करी किसने बाल गंगाधर तिलक ने बाल गंगाधर तिलक के बारे में जानर रखी इन्होंने माराथा समाचार पत्र की सुरुवात करी थी जो कि किस लेंग्वेज में छपता था इंगलिस लेंग्वेज मे पाला कारन क्या है, बालगंगाधर तिलक संपर्दायक थे बिल्कुल नहीं, बालगंगाधर तिलक संपरदायक नहीं थे, गनेज महसब की शुरुवात इनके द्वारा भारत को आजाद कराने के लिए की गई थी, और इन्होंने धर्म का राजनितिक अस्टर के रूप में प् ब्रिटिस बस्तुओं के भहिसकार को राष्टिय निती के रूप में कब अपनाया गया डेट पूछा गया है अब्यसी बात है स्वाधिय आंदोलन कब हुआ था 1905 में इसी समय पे इसकी सुरुवात की गई थी डेट का क्या होगा सही जवाब हो जाएगा क्लियर होगे बाते आगे बढ़ेंगे निम्लिकित मैंसे किस आंदोलन के दोरान बंदे मातरम भारतिय रास्टिय आंदोलन का सिर्शक गीत बन गया बंदे मातरन कब बन गया तो याद रखेगा ये बन गया था सौधिसी आंदोलन के दोरान ओम बंदे मातरन सन्यासी विद्रों के दोरान याद रखेगा और जो सौधिसी आंदोलन है ये कब से कब तक चला था 1905 से 11 तक और आपको पता है 11 में जो है जब दिल्ली दरवार ती पुनर जीवित करने के लिए एक Indian Society of Oriental आर्ट की स्थापना की गए थी किसके द्वारा तो देखे ये थे चाचा किसके चाचा रविंद्रनाथ टैगोर के और अविंद्रनाथ टैगोर ने इसकी स्थापना की गए थी और इनका जो Arabian Knight है इनका अरेबियन नाइट ये बहुत जो है कहा था कि तुम गितांजली का इंग्लिस में ट्रांसलेट कराओ और उसके बार रविंद्रनाथ टैगोर को Nobel Prize मिला था तो याद रखेगा ये बहुत बहुत इंपोर्टेंट सवाल है बिटिस पत्तकार H.W. नेविन सन किस से जुड़े हुए थे तो देखेए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा option number C ये सोदेशी आंदोलन से जुड़े हुए थे अगर मैं आसायोग आंदोलन की बात करूँ तो ये कब से कब तक चला था? 1930 से 31 में चला था अब आगे देखो सब बिना अबग्या आंदोलन की बात करूँ तो ये कब से कब तक चला था? सुरी यह जो असायोग आंदोलन था मैंने उल्टा लिख दिया असायोग आंदोलन जो है वो 1922 से 22 तक चला था एक्शली यह जो है बाल गंगा धर्तिलक के मिर्तियों के दिन से इसकी शुरुआत की गई थी सब इन अब अग्या आंदोलन की अगर मैं बात करूँ तो यह 1930 से 31 तक चला था सुदिशी आंदोलन 1905 से 1911 तक और इसी तरह से भारत अंग्रेजों के द्वारा जो है भार छोड़ा आंदोलन इन्होंने किताब लिखे थी उसकिताब का नाम क्या है New Spreeds of India यह जो है एक्जाम में पूछा जा सकता है New Spreeds of India यह जो है एक्जाम में बार बार पूछा जाता है तो इससे जो है पैन पेपर पे आप जो है इसका सही जवाब क्या हो जाएगा कोलकाता अदिवेशन 1906 में इसकी सुरुवात की गए थी और उसमें जो है दादा भाई नरोजी के द्वारा जो है इसकी अध्यक्षता की जा रही थी याद रखेगा 1916 में जब लखनव अधिवेशन हो रहा था उसमें बाल गंगाधर तिलक ने जो है क्या कहा था सौराज मेरा जनम से ददिकार है और इसे मैं लेकर रहूँगा कब कहा गया था 1916 में इसका सही अंसर क्या हो जाएगा ऑप्सेन नमर बी के साथ आपको जाना था बी था राइट आंसर अगला सवाल देखो क्या है सूरत विभाजन का नेतरितु किसके द्वारा किया गया था तो देखिए इसका सही जबाब क्या हो जाएगा ऑप्सेन नम स्थापक कौन थे पले ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है तो देखिए संस्थापक थे अंग्रेज अधिकारी थे इनको आप याद रख लिजे ये यू हूम जो थे देखिए कई भारती इतिहासकार जो है मानते हैं कि अग्रेज के लिए काम करते थे भारती यों के बीच में रहकर तो खेर क्या सचाई यह नहीं है लेकिन सचाई यह है कि ये भारती रास्टे कॉंग्रेस के संस्थापक थे पारली बाद अब देखिए question आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि भारती रास्टे कॉंग्रेस का स्थापना कहां पर किया गया था तो देखिए इसकी स्थापना बंबई में की गई थी कहां पर की गयी थी बंबई में अभी जो है मुंबई इसका नाम हो गया है और अगर म कोलेज में जो है इसके स्थापना हुई थी और एक और क्वेशन देखिए बहुत ही फैवरिट है एक एक्जाम में पूछे जाने वाला कि लॉर्ड डफरीन याद रखेगा डफरीन के जो वाइसराय रहते हुए जो है कॉंग्रिस के स्थापना की गई थी लॉर्ड डफरीन क को इसके स्थापना इसलिए की गई थी पहले एक्चुली यह 25 को होने वाला था पचीस बार दो हजार फिर में दो हजार बोल रहा हूं 1885 को यह होने वाला था क्यों कि 25 दिसंबर को अंग्रेजों का बहुत बड़ा तैभार होता जिसे क्रिसमस के रूप में आप जानते हू तो उसी दिन जो है इसके स्थापना होने वाली थी लेकिन यह पूने में होने वाला था पले यह भी आप जान लो यह पूने में होने वाला था लेकिन पूने में देखिए क्या हो गया था जैसे भी COVID-19 फैला था वैसे वहाँ पे प्लैक फेल गया था ठीक है पेंडमिक जाते वे जो है इसके स्थापना की गई A.O. Hume के द्वारा, तो इसका सही अंसर क्या हो जाएगा, यह असैनिक सेवक थे, कौन? A.O. Hume, एक और बात याद रखना है, एक ही question में बहुत सार चीज़ों को आपको कराऊंगा, याद रखना है आपको Indian National Union, Congress का पहले नाम हुआ कर इसके बारे में भी हम लोग आगे बात करेंगे, और Congress की जो अस्थापना हुई थी, भारती राष्टी है, INC की जो अस्थापना हुई थी, इसके बारे में सबसे पहले ख़बर किसने चापी थी, अभी जो UPSC पगर आप करते हो, तो Da Hindu आपने अखबार जरूर पढ़ी अब देखें, इस एक question में मैंने लगबग लगबग आपको 8 से 9 अलग अलग जो है, 8 से 10 पॉइंट आप लोगों को अलग से बता दिया, जो कि exam में पूछा जा सकता है, pain paper पे उससे आप लोग note down कर लिजिएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की ओर, भारती र इसने जो है समारा था, इससे पहले अगर मैं बात करूँ, तो लॉड रिपन की option number A में दिख रहा होगा आपको, लॉड रिपन जो है 1880 से 84 तक भारत का क्या था, वाइस रहा था, यहां तक सारी बाते समझ में आ गई, अब देखिए आगे, टोटल 72 सदस से सामिल हुए थे भारती राष्टी कॉंग्रेस के स्थापना के टाइम में, टोटल कितने 72, यूपी से कितने 7, इसे जो है नोटडाउन आप कर लीजिएगा, और अध्यक्ष कौन बने थे तो W.C. बनर्जी, ठीक है, W.C. बनर्जी इसके अध्यक्ष बने थे, जो की पेसे से क्या थे, एड नेक्ष कॉश्चन देखिए आपके सामने, यह रहा, राजनेतिक सुधारों को लेकर बिरोध करने वाले पहले भारती है कौन थे, आपसे इंडियन पूछा गया है, अंगरे जो राजनेतिक पॉलिटिकल, जो सुधार करने को लेकर बात हो रही थी, उसमें देखिए, उस स यसी का जो एक्जाम देकर IS निकलते हैं, वो, तो सुरेंदर नाथ बनर जी पहले ICS थे, यह तो हुई पहली बात, दूसरी बात, इंडियन नेस्नल असोसियेशन की इनोंने अस्थापना की, किसके अस्थापना की मैं सौट में लिखूंगा, जो है फुल में अपने नॉट आते हो, तो 26 जुलाई 1876 में इनोंने अस्थापना की थी, यहां तक सारी बाते क्लियर हो गई, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, option number B, option number B क्या होगा, इसका सही जवाब हो जाएगा, अब दादा भाई नरोजी के बारे में जान लिजिए, दादा भाई नरोजी को जो है Old Man के नाम से भी जाना जाता है, Grand Old Man के जाना जाता है, और दादा भाई नरोजी ने जो है, Congress का नाम, जो कि पहले क्या हुआ करता था, Indian National Union, उसका नाम बदर कर, Indian National Congress इसका नाम कर दिया था, सारी बातें क्लियर हो गई, चलिए, अब कुछ और चीज़ों को हम लोग देख ले थी, ये भी exam में जो है, बहुत ही favorite question है, examiner इसे बार-बार पूछता है, ये भी आपको याद रख लेना है, तो अब देखिए, बाल गंगाधर तिलक के बारे में भी अगर इतना time खर्च हो गया है, तो बाल गंगाधर तिलक के बारे में भी जान लीजे, बाल गंगाधर त participate करी थी, इसके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन रोने कभी भी जो है, अध्यक्षपत, जो है, ये कभी अध्यक्षपत तक नहीं पहुँचे थे, तो इसका फिलाल answer क्या हो जाएगा, ये D नहीं होगा, इसका answer हो जाएगा, option number B, सुरेंदर नाथ बनर जी, अगला सवाल और पर्थम अधिवेशन में 72 परती निदियों के साथ मुंबई में हुआ था, हाँ भाई, उसमें तो मुंबई ही था, लेकिन अभी के, अगर मैं समय के according बात करूँ, तो अभी जो है, ये क्या है, मुंबई है, तो पहला option तो बिल्कुल absolute क्या है, correct है, दूसरा question पड़ो, तो भारती राष्टी कॉंग्रेस के पहले अध्यक्ष W.C. Benerji मैंने आपको बाते बता दी है, सही है, और महासचीव कौन थे, A.O. Hume, बिल्कुल सही बात है, भारती राष्टी कॉंग्रेस के पर्थम मुसलिम अध्यक्ष बदरुदिन तयब जी और पर्थम यूरोपिये अध्यक्ष जोर्च यूले थे, तो याद रखेगा, अगर विद्योसी की बात करी जाए, तो 6 ऐसे बैक्ती थे, जो कि भारती राष्टी कॉंग्रेस की अध्यक्षिता कर चुके थे, याद रखेगा इस बात को, यह बहुत important सवाल है, यहाँ तक सारी बातें clear हो गई, यादि कि तीसरा है, यह भी सही है, चौथा अप्सन को पढ़ो, लौड कर्जन ने कॉंग्रेस को सुक्ष्म दर्सिये अलप संखिर जनता, यानि कि बहुत कम जनता को रिप्रेजेंट करने वाला संस्था बताया था, और मजाक भी उड़ाया था, नहीं, यह लौड कर्जन पाकि यह जो first, second, third, तीनो answer correct है, पांच में क्यों बढ़ते हैं, भारतिये, कॉंग्रेस के दूसरे अधिबेशन की अध्यक्षिता, दादा भाय नरोजी ने की थी, बिल्कुल सही बात है यह, अगला कतन पढ़ लेते हैं, कॉंग्रेस आंदोलन ना तो लोगों के द्वारा प्रिरित था, नहीं उनके द्वारा सोचा था, नहीं योजनावद किया गया था, सर सेयद अहमद खां के द्वारा बोला गया था, बिल्कुल सही बात है, इन्होंने यह बाते कही थी, यह अंग्रेश का पालतु कुत्ता था, एक्चली यह जो है, अंग्रेजों की चटुक सही है अब देखिए 7वे नंबर point को देखिए भारती राष्टीय Congress के दूतिय सम्मेलरं में 33 Muslim परतिनिद्यों ने भाग लिया था बेलकुल सही बात है देखिए भारती राष्टीक को जो मुस्लिम रिपरेजन्टेटिव थे उन्होंने यहाँ पर करी थी तो फिलाल 1, 2, 3, 5, 6, 7 सारे correct है 4 को छोड़कर अब देखो जहां भी 4 option देखे तो वो answer आपका correct नहीं होगा दो तो छट गए ऐसे ही उप्रूप्त मैं सभी यह भी छट गया क्योंकि 4 इसमें included है तो option A आपका क्या होगा सही जवाब हो जाएगा clear होगे बाते चलिए अगले question के और में लोग बढ़ते हैं अगला question देखो क्या है सुरेंदरनात बनर जी के द्वारा अस्थापित किया गया संगठन का नाम बताईए मैंने आपको पहले ही बता दिया इसका नाम क्या था Indian National Association Indian National Association INA यहां तक बातें clear हो गई 1886 में इसकी जो है Indian National Conference और दादा भाई नरोजी के कहने पे सुरेंदरनात बनर जी ने जो है Indian National Conference और इंडियन जो उसे का जो है कॉंग्रिस में विले कर दिया ताकि जो है और अच्छे तरीके से जो है अंग्रे जो खिलाब भारतिये बोल पाएं डीस का सही जवाब होगा आगे बढ़ेंगे अदोलिकित मैं से भारत में किस राजनतिक संगठन के अस्थापना 1838 में हुई थी तो देखिए रविंदरनात टैगोर आपने इनका नाम सुना होगा कहीं पे रविंदरनात टैगोर कहीं पे ठाकुर लिखा हुआ आता है ये इसलिए मैं बोल रहा हूँ ठाकुर पले क्या हुआ करते थे जमिंदार हुआ करते थे बड़े बड़े जमीन के टुकडे के मालिक हैं यही हुआ करते थे और रविंदरनात टैगोर के जो दादा जी थे जिनका नाम कहीं पे आपको जो है द्वारका दिखेगा कहीं पे कुछ और नाम आपको दिखेगा तो इसका सही तो इसका नाम था JJ Thompson बोलो कि यह नाम तो कहीं सुना सुना लग रहा है विल्कुल आपने सुना ओगा जेजे थॉम्सन ने जो इलेक्ट्रोन है इसकी खोज की थी लेकिन याद रखिएगा ये वो जेजे थॉम्सन नहीं था इलेक्ट्रोन खोजने वाला कोई और था डिफरेंट वैक्ती था और जेजे थॉम्सन जो बंगाल बिटिस इंडिया सोसाइटी के स्थापना करने वाला दोनों अलग-अलग वैक्ती थे, दोनों अलग-अलग हैं, दोनों एक ही वैक्ती नहीं है, ठीक है, अगला सवाल देखो, अच्छली और कुछ चीजों को यहाँ पे आप देख सकते हो, यह जो बिटिस इंडिया सोसाइटी है, इसकी अस्थापना किसके द्वारा की गई थी? सुपरमंद्यम आयर के द्वारा की गई थी, और बंगाल बिटिस इंडिया के अस्थापना 1843 इसवी में की गई थी, क्लियर होग बात हैं, इसका आंसर क्या हो जाएगा? 1843 में की आगे देखिए एचली ये प्यारे नहीं प्यारे चंद्र मित्र निम्रिकित में से किस संगठन के सचीव थे तो इसका जवाब हो जाएगा बंगाल बिटिस इंडिया सोसाइटी की जिसकी अस्थापना किसके द्वारा की गई थी अभी आपने पढ़ा जेचे थॉम्सन के कब की गई थी 1843 के समय में की गई थी और याद रखेगा ये भी ये जो संस्था थी जो अभी आपने पढ़ा जमिंदार असोसियेशन दोनों संस्था एक ही थाली के चट्टे बट्टे थे ये लोग सिर्फ और सिर्फ जमिंदारों के लिए जो है आवाज उठाते थे जमि गया आप और याद रखेगा लॉड कॉर्णी वालिस के समय में कॉर्णी वालिस के समय जो है जमिंदारी पर्था का जो है सुरुवात की गई थी इसकी सुरुवात कब हुई थी लॉड कॉर्णी वालिस के समय अगला स्वाल देखो कोश्यन नंबर 8 क्या पूछा गया है आ अब आपको बताया गया कि किस ने किस की अस्थापना करी थी या किस से संबंदित वैक्ती थे तो देखिए इस option को अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए पहला का जो answer हो जाएगा वो हो जाएगा राधा कांत देव यानि कि British Indian Association के अस्थापना राधा कांत देव के द देखा सकते हो अब देखो अगला जो है अगला जो option है वो यहां से आप अगर मैं इसे totally summarize कर दूँ तो इसका answer क्या हो जाएगा भी यहां से आप जो है चीजों को देख पाओगे जी का क्या हो जाएगा 7 जी का 7 यानि कि Land Holds Associates अभी मैंने इसको बारे में आपको पढ़ाया यह जो जमिंदारी परथा की सुरवात किस ने करी थी द्वार का नाथ टैगवर के द्वारा इसकी की गए थी यह रविंद नाथ टैगवर के क्या थे दाजाजी थे अब देखिए अगला क्या है यहां से देखो भारतिय राष्टिय उदार संग के स्थापना सुरेंद्र आपनाथ बनरजी के द्वारा की गई थी, इंडियन सोसाइटी के स्थापना आनद मोहन भोस के द्वारा की गई थी, अब देखू, अब जो आपका बचिके option number D, D का क्या हो जाएगा option number A, यानि कि servant of India सोसाइटी के स्थापना किस ने की थी, गोपाल कृस्न गोखले ने की थी अब देखिए इसी तरह से C option का जो जवाब हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा option number 4, यानि कि सेयद अहमद अली के द्वारा इसके स्थापना की गई थी, अगर सारे option को देखोगे, तो option number B आपका क्या होगा, correct हो जाएगा, एक question यहाँ से कभी-कभी पूछ लिया जाता है अब देखिए question number 9 की ओर बढ़ते हैं हम लोग, निमलिकित को उसके संगठन के आधार पर करमवार सजाएगे, कब जो है कौन सी संस्था के अस्थापना की गई थी, इसके accordingly आपको इसको सजाना है, तो देखिए यह जो सारी संस्था है न, यह सारी संस्था का काम क्या था, यह सारी संस्था इंडियन वेलफेर के लिए जो है बनी वी थी, इसे जो है आपको याद रखना है, यह सारी संस्था का काम क्या था, इंडियन सोसाइटी के लिए काम करना, यह सारी संस्था जो थी, वो इंडियन, I mean जो है यह संगठन जो है भारतियों के वेलफेर के आपको बताना है तो देखिए इसमें जो wrong हो जाएगा actually सही जो हो जाएगा वो क्या होगा इसमें देखिए 2 और 4 क्या है wrong है East India Association के अस्थापना कलकत्ता में नहीं होई थी और Indian Association के अस्थापना मॉंबई में नहीं होई थी option नमरे में क्या है Land Hall Society मैंने बताया आपको ये क्या थे द्वारिकानाथ टैगो और ठाकूर जो भी बुलो आप यहीं इसका अंसर हो जाएगा अब देखिए एक और question है British India Society के अस्थापना किसके द्वारा की गई थी William Ants के द्वारा इसके स्थापना की गई थी इसके अलाबा देखो C C में क्या है Indian Society Indian Society के स्थापना जो है आनन्द मोहन बोज के द्वारा की गई थी ये दूसरा वाला इसका अंसर हो जाएगा और आखरी में क्या है Indian Association Indian Association के स्थापना जो है SN यानि की सुरेंदरनाथ वनरजी के द्वारा किया गया था ठीक है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा option number A यहां से अगर आप सारे कूट को देखोगे तो इसका आंसर यही होगा आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की और अगला सवाल देखो क्या है एको दो से मिलाना है एको दो से मिलाना है तो देखिए अगर आप यहां से देख पाओगे तो चीजों को आप समझ पाओगे यहां से देखोगे तो आप चीजों को समझ पाओगे इंडिया लीग की अगर मैं बात करूँ तो इंडिया लीग की अस सामने सामने ही हैं अब देखें तीसरा क्या है भारती राष्टिय उदार संग इसकी अस्थापना जो है सयद अहमद खान के द्वारा ही की गई थी United India Patriotic Association के स्थापना किस ने की थी तो देखें इसका भी answer क्या हो जाएगा भारतिय राष्टिय उदार संग के स्थापना सुरेंदर नात्वनर जी के द्वारा की गई थी और United India Patriotic Association के स्थापना स्यद अमद खान के द्वारा की गई थी तो एसका क्या होगा सही जवाब हो जाएगा बहुत ध्यान से देखना होता है अगला सवाल क्या है आपके सामने अगला सवाल अगर आप पढ़ोगे देखे क्या है आपको बताना की कौन सा सही नहीं है तो याद रखिएगा Land Hold Society of Bengal के स्थापना मैंने आपको पहले पढ़ा अठाया था 1838 में हुई थी किसके द्वारा द्वार कानात बेनर जी जो की दादा भाई रविद्ना टैगोर के दादा जी थी तो इसका जवाब क्या हो जाएगा option number D क्या है इनकरेक्ट है 1838 में इसके स्थापना हुई थी किसके द्वारा बिलियम जॉन्स के द्वारा इसक समिती का जो है सभापती कौन था ये आपसे पूछ लिया गया है तो याद रखिएगा इसका सभापती था डिग भी ये जो था डिग भी था और याद रखिएगा जो ये पहला option है इस वेक्ति के बारे में थोड़ी बहुत आपको जानकरी होनी चाहिए ये राष्ट्रिये कॉंग्रेस का दो बार ये अध्यक्ष भी बन चुका है और दादा भाई नरोजी जो है भारती रास्टे कॉंग्रेस के तीन बार अध्यक्ष बन चुके हैं दो बार ये कोलकाता कोलकाता दिवेशन में और एक बार जो है ये जो है इलावाद के सिसन में अध्यक्ष बने थ अगला सवाल देखो क्या है निमलिकित में से कौन भारती राष्टे कॉंग्रेस के अस्थापना अधिवेशन में उपस्तित नहीं था यानि कि जब 1885 में इसकी अस्थापना हो रही थी तो कौन मौजूद नहीं था दादा भाई नरो जी बिलकुल नहीं भारती राष्टे अगला सवाल देखो क्या है निमलिकित में से एक भारती राष्टे कॉंग्रेस से कौन संबंद नहीं है यानि की रिलेटेड नहीं है तो मैंने आपको क्या बताया था सरसयद अमद खां ये अंग्रेज का पालतु कुत्ता था अंग्रेजों के कहे अनुसार ये भौकता था अंग्रेज जैसा बोलते थे ऐसा ये बोलता था और ये क्या था मैंने आपको बताया ये अमीन का काम किया करता था ये जो है अमीन का काम किया करता था और इसने सदस्य थे वो भी वहाँ पर सामिल हुए थे बहुत सारे जगहों पर लेकिन इसने जो है प्रोपगेंड़ा फैलाया कि यह हिंदूओं का ही संस्था है किसने और एक और बात है 1889 में कि अगर आपसे पूछ लिया जाए कि किस अधिवेशन में महिला हैं सामिल हुए थी कब 1889 में अगला सवाल देखिए क्या है भारती राष्टे कॉंग्रेस की पर्थम महिला अध्यक्ष सरोजनी राइडिय थी बिलकुल गलत अगर यहाँ पर पर्थम भारतीय महिला बोला होता तो यह सही हो जाता याद रखिए का यह बहुत बहुत important है पर्थम महिला अध्यक्ष जो 8-8 का जो है आप एज बढ़ाते जाओगे आई मीन एर बढ़ाते जाओगे तो चीजें होते जाएगी दूसरी बार कौन बना था 1825 में सरोजनी नाइडू और फिर इसमें 8 एर आप अगर जोड़ दोगे तो नली सेन गुपता 1888 में यह बनी थी इसे जो है प्याद रख ल आप जो है जो है यहाँ पर कानपूर से जुड़ी हुई थी और एनिविसेन कोलकाता अधिवेशन की अधियक्षिता की नली सेन गुपता ने भी कोलकाता की अधियक्षिता की थी तो यह आप्सन क्या हुआ इनकरेक्ट हो जाएगा भारती राष्टिक कॉंग्रेस के अब देखिए थोड़े बहुत जो है तैयर जी के बारे में जान लेते हैं तो देखिए यह मदरास से रिटेट थे और 1887 में इन्होंने जो है मदरास में जो है कॉंग्रेस की अधियक्षिता की थी और इन्होंने कहा था यह साउथ के पहले ब्यक्ति थे कि कॉंग्रेस को ज उचा गया है तो देखिए इनका नाम था बाल गंगाधर तिलक बाल गंगाधर तिलक कभी भी भारती राष्टे कॉंग्रेस के अध्यक्ष नहीं चुने गए भले ही इनोंने 1919 में जो है कॉंग्रेस के अधिवेशन में इनोंने पार्टिसिपेट कर रहा था यानि कि उसमें सा 1920 को इनकी मिर्ति हो जाती है ठीक है और इसी समय गांधी जी के द्वारा जो है मास मुवमेंट भी चलाया जाता है अगला सवाल देखिए बाल लाल पाल त्रिकुट में कौन भारती राष्टे कॉंग्रेस का अध्यक्ष बना तो याद रखिएगा बाल यानि कि बाल गंगा अधर तिलक के मिर्तियों के बाद ये जो है बने थे याद रखिए का लाल बाल पाल गरम दल से सम्मंदित थे और 1920 में 21 अधिवेशन में जो है सामिल हुए थे कलकत्ता अधिवेशन में ये जो है सामिल हुए थे अध्यक्ष के तौर पर क्लियर हो गई बाते आगे किस अधिवेशन में दादा भाई नरो जी के अध्यक्षिय भासन को उनके बदले में किस ने पढ़ा तो इसका आणसर हो जाएका गौपाल खरिशिन गोकले जो कि गांधी जी के गुरू से गंदी जी के राजनिति गुरु कौन थे गौपाल खरिशिन गोकले, गोपाल खर निनोंने जो है इसकी उनके बदले इनके भासन को पढ़ा और गरम दल नरम दल के बारे में आपको मैं बता रहा था 1907 में सूरत अधिवेशन में कहां पर सूरत अधिवेशन में जो है गरम दल और नरम दल दो फाड़ हो गए यानि कि दोनों ने अपना अलग-अलग रास्ता चुल लिया लेकिन फिर 1916 में जब लखनवु अधिवेशन हुआ तो दोनों को जोडने का काम किस ने किया था ये आप नीचे कॉमेंट सेक्षन में बताएंगे दोनों 1916 में लखनवु अधिवेशन में दोनों एक साथ जुड़ गए थी राधे क्रिस्न दंड सेना के नेतरितु में कहां बिद्रो हुआ था तो देखिए आपको बताना है राधे क्रिस्न दंड सेना के द्वारा जो है बिद्रो कहां पर किया गया था तो देखिए इसका सीधा और सटीक आंसर क्या हो जाएगा गंजाम गंजाम के उडिसा को अभी एकशली गंजाम जो है उडिसा में पड़ेगा आपका तो रादे क्रिस्न सेना के द्वारा जो है गंजाम में बिद्रोग किया गया था अब कुछ और चीज़ों को हम लोग देख लेते हैं तो देखिए उडिसा से मुझे याद आया कि संभलपूर वहाँ पे एक जगह है संभलपूर याद रखिएगा आप लोग पेन पेपर पे नोट डाउन करते जाएगा संभलपूर एक जगह है जहाँ पे दो लोगों ने बिद्रोग किया था एक का नाम था सुरेंदर साही इसे भी आप याद रखोगे सुरेंदर साही और इनके साथ एक और थे उनका नाम था उज्जवल याद रखिएगा उज्वल लिखने में बहुत सारे लोग गलतियां करते हैं एक्जाम में ये कई बार पूछा जा चुका है वरतनी में ठीक है तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा उप्सेन नंबर A अब मेरिट की भी थोड़ी बात कर लेते हैं मेरिट में किसने परदर्शन किया था तो देखिए कदम सिंग इनका नाम क्या था कदम सिंग नागपूर की अगर मैं बात करूँ तो नागपूर में जो है रंगो जी बापू ने यहाँ पे इसका जो है नेतुरित किया था रंगो जी बापू, आप इन सारे चीज़ों को जो है pen paper पे not down कर लेना है आपको, अगले question की तरफ हम लोग बढ़ेंगे, next question देखो क्या है, मौलवी लियाकत अली, जो की पैसे से क्या थे, वकील थे, ये भी याद रख लेना है आपको, मौलवी लियाकत अली, 1857 की करांती मे इन्होंने कहाँ पर नेतरित किया था, ये आपसे पूछा गया है, तो देखिए इसका सीधा जवाब हो जाएगा, इलाहबाद, इसका क्या हो जाएगा, इलाहबाद जिसका नाम अभी प्रियागराज रखा गया है, अब देखिए, फैजाबाद की बात कर लेते हैं, तो द अगले की ओर बढ़े हम लोग, नेक्स्ट की ओर, तो देखिए, बरेली की तरह से खान बहादूर खान, बरेली की ओर से पराला अप्सटन है, यहाँ पर, Khान बहादूर खान ने नेतरित किया था, खान बहादूर इसका सही जवाब हो जाएगा, लेकिन हम से पूछा है, क 1857 की करांती में मौलवी लियाकत अली के द्वारा, तो देखिए मौलवी लियाकत अली के द्वारा जो है, इलहाबाद जैने की option नमर भी सही हो जाएगा, मैंने चारो option इसलिए करा दिया ताकि question कहीं सभी आ सकता है, अगला सवाल देखो पहले भारतिये जिन्होंने 1877 की करांती को प्रथम सवतंतरता संग्राम कहा था ये question इतना भी भी आई है कि कहीं न कहीं ये पूछी लिया जाता है BPSC के exam में ये पूछा जा चुका है TRE 2.0 के exam में तो देखे इसका सही जबा हो जाएगा BD साबर कर और इन्होंने ये बाते कहां बताई थी तो The War of Independence इन्होंने एक बुक लिखी है जिसका नाम है The War of Independence of Revolt 1857 ठीक है मैं स्वाट में लिख देता हूँ Independence और Revolt जो है इसे भी लिख देता हूँ Revolt 1857 ठीक है तो ये question जो है पूछा भी जा सकता है कि कहां किस बुक में इन्होंने कहा है तो इसे भी याद रखना है आपको ठीक है और अगले सवाल की और हम लोग बढ़ेंगे अगला सवाल देखो क्या है 1857 की करांति के संदर्व में किसने कहा था ये सबहता और जो बरवरता है उसका एक संघर्स है तो देखिए T.E.R. Holmes ने ये बातें कही थी किसने कही थी T.E.R. Holmes ने ये बातें कही थी और रीस के द्वारा देखिए जो L.R. रीस थे इनके द्वारा बताया गया था कि ये इसाईयों के बिरुद है वो धर्म यूद है इन्होंने कहा दिया कि ये इसाईयों को ही खत्म करना चाहते हैं कौन हिंदू और मुस्लिम बताओ उल्टा चोर कोतवाल को डाटे इन्होंने किस छेतर पर विजय सिरी यानि कि इन्होंने अपने कबजे में किस छेतर को लिया था सिधा सिधा सवाल है इसका आंसर हो जाएगा जगदीश पूर देखिए मेजर विसेंट नहीं बीर कुमर सिंग के उपर गोली चलाने का आदिश दिया था और वो नाव पे गंगा नदी में वो पार हो रहे थे और उनके बाह में गोली लगी गोली के जहर से जो है उनका सरीर जो है विशाला ना हो जाए इसलिए उन्होंने एक बाह को काट कर जो है गंगा नदी में बहा दिया था फिर अथ्यधिक रक्त के स्त्राव यानि की खून बाने के कारण उनकी चलिए यहाँ पर इसका जो आंसर हो जाएगा उपसर नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अगला सवाल देखे क्या है भारत राज सचीव की साहिता के लिए कितने सदस्यों की एडवाइजरी काउंसिल बनाए गए गए देखिए सबसे पहले भारत के जो राज की टीम बनाई गई थी इसमें देखिए आठ कौन लोग वा करते थे आठ जो है ब्रिटिस जो ब्रिटिस के जो क्राउन है यानि कि ब्रिटिस रानी है उनके द्वारा आठ लोगों को यहाँ पर जो है नाम दिया जाता था और बचे वे साथ जो मेंबर होते थे वो इस्ट लानी विक्टोरिया का घोसना पत्र था उसे ही भारत का मैगना काटा कहा जाता है अब देखिए क्वेश्चन ये भी पुछा जा सकता है कि ये मैगना काटा किसके द्वारा किया गया था कौन किसने घोसना करी थी इसकी तो याद रखिएगा उस वेक्ति का नाम लॉड कैन और ये आखरी गवर्नर जेनरल था ये जो था आखरी गवर्नर जेनरल और पर्थम वाइसराय भी था इसे भी याद रख लेना है आपको option C क्या होगा इसका सही जबाब हो जाएगा फिलाल कुछ और चीजों को देख लेते हैं question बहुत important है Montague Champsport सुधार जो है 1909 में हुआ था याद रख लेंगे आप और माले मिंटो जो माले मिंटो सुधार है वो कभ हुआ था तो उसे याद रख लेना है ये जो है स्वरी पहला जो आंसर होगा स्वरी ये 1909 होगा ठीक है और दूसरा जो आंसर होगा वो 1909 होगा प्लीज आप जो है correction कर लिजेगा इसे तीसरा प्रस्थाब संजाओगा वो 1859 होगा ठीक है कौन विक्टोरिया का जो है गोशनापत्र ठीक 1859 के बाद जो है पारित हुआ था और आखरी का जो हो जाएगा वो 1940 हो जाएगा ये कब हुआ था क्रिप्स मिशन का प्रस्थाब कवाय था 1842 में आगे बढ़ेंगे भारत पर हम ये कथन जो है मेजर एडवर्ट के दोरा दी गई थी और मेजर एडवर्ट के बारे में मैंने आपको बताया कि ये पहले भारत के राज सचीव बने थे यहां तक सारी बाते क्लियर हो गई एक और नाम देख लो ये जो नाम है चार्ल्स नेपियर का ये इनसान ने कहा था कि भारत के जो सैनिक है न वो भारे के टट्टू है यानि कि भारे के सैनिक हैं कमजोर हैं बुझ दिल हैं ये भाग जाते हैं लड़ाई को देखकर तो चार्ल्स नेपियर तृतिय ने ये बाते कही थी तो बड़ा ही बेसरब इंसान था ये अब देखिए लॉट डलहोजी के इस ने राज हडब निती, हडब निती किसने लाई थी, ये भी सवाल पुछा जा सकता है, हडब निती जो है डलहोजी के द्वारा लाई गई थी, और इसी ये जो है मैन विलेन था, कि 1870 अउनकी क्रामती हुई थी, इसका मुख्य कौन था, आयोजन होने के पीछे, डलहोजी अंतिम जो है गवर्नर जेनल और पर्थम वाइसराय थे, इनके द्वारा जो है समराट की उपाधी को खत्म कर दिया गया, और आखरी जो व्यक्ति थे जिनको ये जो है खत्म करने के पले, देखिए बहादुरसा जफर, वो जो है पैंसनर थे, और उनके पिताजी, रखेगा, ये पैंसन ने, मुगल्स जो सासक थे, उनकी बहुत पैंसन बढ़ा दी थी, और इस बज़े से जो है, इनको फिर जो है, दूसरे जगह पर ट्रांसपर किया गया, राज से निकाल दिया गया, तो ये रंगून बागेरा भेज दिया था इस बज़े से, अगला जो है, उत्तर भारत में आकर बस गए थे, और अहमद उल्ला खां को धोके से मारा इनके दोस्त ने, जिसका नाम था, कहीं कहीं आपको राजा जगरनाथ दिखेगा, कहीं जगरनाथ सिंग दिखेगा, कहीं पर आपको जगरनाथ बानु दिखेगा, लेकिन ये भेडिया एक इसने प्यार से इनको बुलाया, और फिर पीठ में छूरा घोपा, यानि कि गोली इनको मार दी धोके से, लेकिन बुरे का परिनाम बुरा होता है, अहमद उल्ला खां को गोली मारने के एवज में 50,000 रुपे के लालच में इसने गोली मार दी, लेकिन यहाँ पे जो राजा पे चड़ा दिया गया, वो बोलते हैं न कर्मा, कर्मा वापस लोटके आता है, आप अगर कुछ गलत करोगे, आपके साथ definitely गलत होगा, तो देख लो, आपके सामने example है, answer इसका क्या हो जाएग, option number B, आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर, Henry, Lawrence, Havelock, और Neil, देखिए ये जो Havelock हैं और Neil हैं, इनके नाम पर आपको दीप समू दिखाई देंगे, कहाँ पर, अंडमान, निकोबार, जो कि अभी लक्ष दीप, वहाँ पर आपको इनके नाम दिखाई देंगे, तो 1877 की करांती में ये लोग कहाँ मारे गए थे, देखिए सबसे ज़्यादा जो है, लखन के पास सबसे ज़्यादा सैन सकती थी, सबसे ज़्यादा जो सैनिक थे, भारतिय सैनिक, वह लखनव वाले में ही थे, और सबसे अधिक अंग्रेज सैनिक भी लखनव में ही मारे गए थे, और लखनव का, जो है, किसने जो है, इसका नेतरितु किया था, तो हजरत महल ने, अपने महल में रख लिया जाता है, तो हजरत महल इनकी पतनी थी, और जीनत महल के बारे में जिनको पता है, नीचे कमेंट करके बताईएगा, ठीक है, तो हजरत महल ने लखनव का नेत्रितु किया था, आगे बढ़ेंगे, जनरल रेनाओल्ड 1870 की क्रांती में निमलिकित में से किस छेतर से समन्दित थे, तो देखे इन्होंने जो है, एक से अधीक, यनि कि ये धो, पधिपूर और बरेली दोनों जगहों पर इन्हों ने कपझा कर लिया था, इस वज़ाओं से ये इस छेतर से समन्दित थे, इन्होंने Çो है, विद्द्रो को दबाया, और इन जग उस समय जो बिटिस के प्राइम मिनिस्टर थे उनका नाम क्या है वो नीचे कॉमेंट करके आप बताओगे लेकिन 1857 की करांती के समय बिटेन का परधान मंत्री का नाम क्या था विसकार्ट पामस्टन याद रखेगा पामस्टन जो है उस समय का पीम था कहा का बिटेन का अगल नुकसान तो बिटिस सेना से त्रस थी थे उनको से टेक्स बहुत ज़्यादा लिया जा रहा था और क्रिशक बात है जो की मजदूर थे और क्रिशक दोनों को नुकसान हो रहा था लेकिन नुकसान किसको नहीं हो रहा था साहुकार को किसको नुकसान नहीं हो रहा था जमिन हो गया क्यों हुआ यह असफल तो देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा option number D देखिए क्यों भारतिय सिपायों में एकता की कमी थी बिल्कुल सही बात है उनको कोई leader नहीं मिला और इसलिए इनको संगठित नहीं किया गया प्राया भारतिय राजा देखिए जो British सिपाय जो है अच्चे से सुजदित थे संगठित थे उनको तो East India Company को बचाना था लेकिन यहाँ पे जो है अलग-अलग राजों ने किया था जिस वज़े से जो है भारतिय सैनिक क्या थे संगठित नहीं थे सही जवाब क्या हो जाएगा option number D हो जाएगा correct answer चली आगे बढ़ेंगे 1857 के स्वतंतरता संगराम से संबंदित पहली घटना कौन सी थी पहली घटना की बात की जा रही है यहाँ पे तो देखिए पहली घटना जो है आपको कहां देखने को मिलेगी सैनिकों का जो है दिल्ली के लाल के लिए पहली घटना हुई थी लेकिन मैं कुछ और चीज़ें आपको जो है additional बता देना चाहता हूँ 1857 की करांती देखे 10 मई से आपने पढ़ा होगा कि 10 मई से यह इसकी सुरुवात हुई अच्छी बात है सही पढ़ा है आपने लेकिन जो पहले योजना बनाई गए थी वो उस योजना के ताथ जो है 31 मई सुरुवात होनी थी 31 मई को ही जो हुआ था और इसके बारे में कुछ और चीज़ें जान लेते हैं यह पहले जो है कहां से सुरू होने बाला था यह तो आपको पता है मेरेट से सुरू हो गया था लेकिन यह बैठूल से सुरू होने वाला था ठीक है लेकिन एक और कोश्चन जो है सही answer क्या हो जाएगा रानी लक्ष्मी भाई यानि कि एक का जो है चार answer correct हो जाएगा तो देखे दो option मिल रहे हैं फिर भी हम लोग आगे पढ़ेंगे लखनव की और से जो है आगे कौन बड़े थे लखनव की और से अभी मैंने आप लोगों को बताया कि लखनव का परते निदितु कौन कर रहे थे लखनव का परते निदितु कर रहे थे बेगम हजरत महल ने तो इसका answer क्या हो जाएगा देखो मिली गया अंसर देखो ऐसा ही स्री मिली गया लेकिन फिर भी हम लोग और चीजों को देख लेते हैं फैजाबाद का नेतरितु किस ने किया था तो देखे फैजाबाद का नेतरितु अहमद सा के द्वारा किया गया था और एक और कौन बच गया है एक बच गया है कानपूर कानपूर की और से जो है अजीमुल्ला खां के द्वारा जो है नेतरितु किया गया था अजी मुल्ला खाँ जो थे नाना साहब के कहने पे ये यूग की याने की युनाटेट किंगडम गए थे और इसके साथ वो फ्रांस भी गए थे ताकि जो है विदेशों से जो है मदद मिल सके लेकिन अनफॉर्चेनेटली मदद नहीं मिला है और इस वज़ा से जो है हम लोग मंगल पांडgot के बारे में याद कर लिजए ये गाजीपूर के रहने वाले थे कहांके गाजीपूर के बीरो की भूमी गाजीपूर को भी कहा जाता है तो इसे भी आप लोग याद रखियेगा अगला सवान देखें क्या है बक्त खान, बक्त खाने जो है किस कारे छेतर को जो है वहाँ से वो समद्धी थी, सिधा सिधा सवाल है तो देखिए, मौल भी अहमद उल्ला जो है, अभी तुरत मैं ने आपको बताया बी का क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा अगला सवाल देखो, कुवर सिंग कुवर सिंग ने आरा को जो है रेपरेजेंट किया था, और उसके बाद देखो नाना साब भी है यहाँ पे, और बक्त खान भी है तो बक्त खान तो दिल्ली हो जाएगा इसका सिधान सर एका फोर देखो कहाँ पे है, और सिंग के साथ आपको आगे बढ़ना भाए गांदी जी के बारे में जो है किसानों की जो दुर्दसा थी, किसने अबगत कराया किसने बताया गांदी जी को यह सवाल है आपसे, यहाँ से देख पाओगे गांदी जी को नील की खेती करने वाले किसानों की दुर्दसा के बारे में किसने अबगत कराया, उस वैक्ति का नाम बताना है तो देखिए, उस वैक्ति का नाम था राजकुमार सुकल, देखिए इनसे बहुत सवाल भी PSC ने पूछे है जब PSC में भी बहुत सवाल इनसे पूछा गया है, तो इस वैक्ति के बारे में जानना भूँ जरूरी है, तो देखिए, मैं आपको कुछ की फैक्टर इनके बारे में बता देता हूँ, सबसे पहली बात, कि ये जो है गांधी जी से मिलने के लिए कहां गए थे लखनव गए थे, इस बात को आप जो है याद रखोगे, लखनव का जो Congress अधिवेशन था, वहाँ पे ये गांधी जी से पहली बार मिले है, कब? 1916 में, याद रखेगा कब मिले थे और नरमदल एक साथ मिल गए थे ये जो लखनव का दिवेशन हुआ था Congress का, उसमें, INC का जो सम्मेलन हुआ था, उसमें नरमदल और गरमदल एक साथ मिल गए थे, यहां तक सारी बात आगे crystal clear हो गई है, तो हम लोग आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की और नरायन ने जो है, किसानों के बारे में जो उनकी जो दो दसा है उनके जो समस्याएं हैं, उनकी जो प्रॉबलम्स हैं उनके बारे में लिखा था, तिन कठिया सिस्टम के बारे में उन्हें लिखा था, किस ने लिखा था, महेस नरायन जी ने क्लियर हो गई बाते चलिए आगे बढ़ते हैं अगला सवाल देखो क्या है चम्पारं के किसानों के सोसन के बारे में बताने के लिए राज कुमार सुखल ने कानपूर में किस से मुलाकरत की देखिए राजकुमार सुकल को जो है गांदी जी से मिलने के लिए जो है किसने प्रुत्साहित किया था या किसने बताया था ये सवाल आपसे पूछा जाएगा तो उस बेक्तिका नाम है गनेश संकर विद्यार्थी और गनेश संकर विद्यार्थी से ये कहां मिले थे तो कानपूर में मिले थे तो ये बहुत important बाते हो जाती है तो गनेश संकर विद्यार्थी ने राजखुमार सुकुल को बताया कि जो आपके यहां चमपारण में किसानों की समस्या हो रही है इसका निप्टान जो है इसका जो उपाय है वो गन्दी जी ही कर सकते हैं साउत अफरिका में उनने बहुत धूमा चाहिए उनसे जाकर आप मिलिए अगला सवाल देखो क्या है गन्दी जी चमपारण मोतिहारी कब पहुंचे कितना भी भी आई सवाल है मैं आपको बता नहीं सकता हूँ तो देखिए इसका सीधा एक्चुली ये फैक्ट्वल कोश्चन है इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट करेंगे नहीं तो देखिए इसका सही आउसर क्या हो जाएगा इसका सही आउसर हो जाएगा 15 अपरील को ये जो है मिले थे कब मिले थे एक्चुली यहाँ आये थे 15 अपरील 1917 को और चमपारण सत्यागर अभी 1917 में हुआ था तो 15 अपरील 1917 को गांदी जी कहां पहुंचे मोतिहारी पहुंचे सही आउसर आपका क्या हो जाएगा 15 अपरील ये जो है सत्वरिया वाले गाउं में पैदा हुए थे ये पहली बात है और दूसरी बात ये सवाल एक्चुली एक्जाम में पूछा जा सकता है तो मैं आपको बता देता हूँ जातीगत वाली बात नहीं है ये भुमिहार समाज से आते हैं सरी कृस्टन सिंग जोकी भीहार के पहले मुक्य मंतरी थे वो भी भुमिहार समाज के थे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपसर नमबर भी बी के साथ आपको जाना था अगले सवाल के और हम लोग बढ़ेंगे कोश्टन नमर 6 निमलिखित मैं से कौन किसानों पर गठित जांच समिती देखिए एक जांच समिती का भी जो है कठन किया गया था जिसमें गांदी जी भी पाटिसिपेंट थे और आपके लिए एक सवाल छोड़े जा रहा हूँ न इसमें जो है गांदी जी भी सामिल थे तो देखिए इस कमिटी का नाम था चंपारन कमिटी इसका नाम क्या था चंपारन कमिटी और इसका जो आंसर हो जाएगा गांदी जी इस कमिटी के क्या थे सदसी थे राजेंद प्रसाद नहीं थे एक्चुली देखो चंपारन सत्या चमपारण कमीटी का गठन किया गया लेकिन गठन कब किया गया तो देखिए इसका सही जवाब जो है वो हो जाएगा 10 जून 10 जून 1917 को कब किया गया है 10 जून 1917 यानि कि option number कहा है ए यानि कि यह आपका क्या होगा correct answer हो जाएगा clear होगे यह factual questions है इसको तो आपको रठना ही पड़ेगा और कोई दूसर तरीका है नहीं चंपारन में किसानों की इश्तिती में क्या बदलाव आया देखते है कि करके तिन कठिया पर नाली का अंत हो गया बिल्कुल सभी baat है अंत हो गया देखिए एक्जाम में कभी दो अप्ऌन को देकर वो पूछा जा सकता है चंपारन के किसानों नहीं पर बनी committee की रिपोर्ट कब सार्वजनिक की गई, देख रही हो कितना dance question हो रहा है, तो देखे इसका जो सही जवाब हो जाएगा, वो हो जाएगा 18 October, और आपको तो date पता ही 1917 हो जाएगा, देखे date में सभी 1917 में ही रहेगा, आप ये मत समझो कि आपको वहाँ पे hint बागर कुछ देखने 1929 को इनकी death हो जाती है, तो ये question भी बहुत important है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ये रहा option number C के साथ आपको जाना था, अगला सवाल देखो क्या है, जो दो statement दिया गया है, उसके according आपको answer बताना है, तो देखे पहला question क्या है, यह महात्मा गांधी के द्वारा सुरू इसकारों के साथ हुए अन्याय का बिरोध था, बिल्कुल था, चमपारन सत्यागर, जो किसानों के साथ जो है, दुर्वेभार हो रहा था, उनको tax लगाया जा रहा था, नेल की खेती के लिए उनको प्रत्साहित किया जा रहा था, तो ये सारी बाते कहा हो रही थी, ये हो रही थी सारी बाते है चमपारन में, तो इसका सही अन्सर क्या हो जाएगा, उपसर नंबर C, पुरे भारत में हो रही थी, अगला सवाल देखो क्या है, तिन कठिया पर नाली के रूप में क्या बताया जाता है, तो देखें, तिन कठिया के बारे में आप जान लो, एक ये जो है, आप एकदम की फैक्टर है, इससे याद कर लो, एकजाम में बार बार ये सवाल पूछा जाता है, अगला सवाल देखो क्या है, तिन कठिया तो आपने सुना है, पच कठिया के बारे में अगर सवाल पूछ दिया जाए, तो देखें, बीस कठ्थे में, पांच दिया के खेंजुदगिया जो है, गान्धी जी के कामों के बारे में राजकुमार सुकल को बताया, कि चमपारन के में, जो समसिया है नील वाली वो गान्धी जी सवाल करतेंगे, अगला सवाल देखो, क्या है, निमलिकित मैंसे, चमपारन सत्यागरह के दोरान, भारत का गवर्नर जेनरल ही हुआ करता था वाइसराय तो अगला सवाल देख लेते हैं लोग 1917 में चमपारन बिहार में सरकार के दोरा निमलिकित मैंसे किसको खेती करने के लिए मजबूर किया गया था तो देखिए इसका सीधा सीधा जवाब है इंडिगो यानि कि नील की खेती करने के लिए इन लोगों को परतारित किया गया कि आपको नील की खेती करनी ही होगी सीज का क्या होगा correct answer हो जाएगा अगला सवाल देखो क्या है अगला सवाल है दोखो में English को हिंदी में पढ़ दूगा don't worry which of the following is correct chronological यानि कि आपको बताना है कि कब सबसे पहले हुआ था तो देखो चमपारन सत्य अगरे कब हुआ है 1917 में हुआ है ये तो चलो ठीक है अब खेडा अंदोलन कब हुआ था तो 1918 में ये हुआ है अगला है roll and act कब पास हुआ है 1919 में हुआ है फिर देखो जलियावारा बाग मैसे कर कब हुआ है 13 April 1919 को ठीक है तो ये जो sequence है वो क्या है बिल्कुल सही है यानिकि पहला चमपारन सत्यागर यानिकि option AA सब जगह है खेडा सत्यागर तो देखो B वाला option आपको पहले वाले में और आखरी वाले में मिलेगा दो option तो ऐसे ही ले मिनिट हो गया roll and act यानिकि तीसरा option में C होगा तो यहां का मिल गया option number D में D सका क्या होगा सही जवाब हो जाएगा roll and act के बारे में आप लोगोंने बच्पन से पढ़ा होगा उसे हम लोग रहने देते हैं गांदी जी ने बिहार में किस स्थान पर प्राथमिक विद्ध्याले की स्थापना की इतना भी भी आई ये question है कि बहुत सारे लोगों को ये पता ही नहीं होगा तो देखें इसका answer क्या हो जाएगा बरहरवा लखेंसेन गाउं ये बड़ा सा नाम है तो यहीं पर ये किया गया था कब किया गया था तो ये भी मैं आपको बता देता हूँ 13 नवंबर को ये जो है date याद रख लेना 13 नवंबर को ये किया गया था कहाँ पर ये East चमपारन के अंतरगत आता है तो ये महत पूर्ण 18 question थे MCQ कोई और question मुझे छूट गया हो तो नीचे comment section में वो जरूर लिखें ताकि और लोग जो है उसका answer आपके comment का कर पाए The Sepoy Mutiny and the Revolts of 1857 नमक पुष्टक किस ने लिखा तो दिखें इसका सीधा सीधा अगर मैं answer बता दू तो वो हो जाएगा RC मजूमदार अब इनके बारे में कुछ और चीज़े जान लेते हैं ये किताब से जो related है वो भी हम लोग जानने की कोशिस करेंगे सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी है The Sepoy Mutiny and the Revolts of 1857 में RC मजूमदार नहीं कहा था कि 1857 की जो क्रांती हुई है ये ना तो राष्टिय थी ना ही ये क्या थी ना ही ये सवतनत्रा संग्राम था और ना ही ये पर्थम सवतनत्रा संग्राम था ऐसी बातें किसने कही थी RC मजूमदार ने तो ये statement बहुत important है प्लीज pen paper पे लिख लिजेगा इसे 1857 की क्रांती को ना ही ये पर्थम माना इनोंने ना ही इसको राष्ट्री माना और ना ही सवतनत्रा संग्राम माना किसने RC मजूमदार ने तो 1857 की क्रांती को भारत का राष्ट्री सवतनत्रा संग्राम किसने कहा था तो याद रखिएगा V.D. Saurkar ने कहा था याद रखिएगा ये सारी बाते जो है एक्जाम में भर-भर के पूछेगा है BPC के questions को आप अगर देखोगे तो आपको पता चल जाएगा, जब PPC के questions को देखोगे तो आपको idea लग जाएगा तो फिलाल इसका answer तो option भी होगा लेकिन कुछ और चीजों को हम लोग देखेंगे तो देखिए भारत के इतिहास को लिखने के लिए सरकार ने जो है कुछ लोगों को recruit किया था, याद रखेगा कुछ लोगों को recruit किया गया था लेकिन मजुमदार सहाब को भी recruit किया गया था और इन्होंने साफ मना कर दिया, इन्होंने जो है त्याक पत्र दे दिया बोला कि मैं जो है दबाव में आकर किसी तरह के चीज़ों को नहीं लिखूंगा अंग्रेज के ही बर्चस में ये सारी चीज़ें चल रहे थी तो आरसे मज़ुमदार ने इस्तिफा दे दिया था तो इस काम को आगे किसने बढ़ाया था? सेन ने इस काम को आगे बढ़ाया था याद रखीगा और सेन के दोरा 1857 की क्रांती का इतियास भी आपको देखने को मिलेगा और इनकी बुक है 1857 की क्रांती यानि की 1857 रिबॉल्ट के नाम से इनोंने बुक भी लिखिए ये जो है इंपोर्टेंट है ये भी एक्जाम में भारत का पर्थम रास्टिये स्वतंता आंदोलन भी कहा था सारी बाते हैं केले और कोशन की ये बात कुछन की और मुशन की विखते हैं तथा inflam स Candreta Sangra नहीं प्रफम नहीं रास्टिये और नहीं सोतंत्रा संग्राम है मैंने अभी आपको बता दिया आपको आइडिया लग चुका होगा और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा रिसेंट राइटिंग आफ आप जो है पेंट पेपर बेसे जरूर नोट डाउन कर लिजेगा रिसेंट राइटिंग आफ रिवॉल्ट 1857 यह भी आपको क्या कर लेना है याद कर लेना है यह भी एक्जाम में पूछा जा सकता है बुक से कोस्चन तो डेफिनेटली पूछा ज अगला कोश्चन और फिलाल इसका जो आंसर है फिर से मैं आपको जो है दोहरा देता हूँ इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आर सी मजुमदार आप्सन नंबर ए के साथ आपको आगे बढ़ना था हम लोग बढ़ेंगे अगली कोश्चन की ओर 1857 की क्रांती में राजकुमार सुरेंदर साही और उज्वल साही ने करा था देखिए कोटा के बारे में साही आपको पता होना चाहिए कि मैंने जो पहला पाट पड़ाया था उसमें इसके बारे में बताया था और इसका नेत्रित किस ने किया था जै दयाल ने और इनका एक और भाई का नाम है वो भी मैं लोग कभर कर लेते हैं रंगो जी बापू ने जो है इसको क्या किया था नेत्रित करता थे अंग्रेजों के खिलाप लोहा लेने का काम किसन किया था रंगो जो जो रंगो जी है बापू उन्होंने जो है इसका काम किया था आगे बढ़ते हैं फैजाबाद में 1857 की करांती के निता, अमदुल्ह 1500 कहां के निवासी थे तो देखिए औरावले से Sweet Nats 4 को जिरों ने नहीं देखा है देख लिजिए जो कि वहां से Question जिनको पढ़ाया गया है हो, आसानी से Season यादार की गईए इनके पूर्वच कहां आ गए थे? इनके जो पकड़ने के लिए 50,000 रुपे का फाइन जो है लगाया गया था एक्चली फाइन नहीं को गया आप इसे इनाम रखा गया थे इनके उपर कि 50,000 रुपे जो है उस समय के 50,000 आप आज के समय में देखोगे तो ये कड़ों अरवरुपया हो जाएगा ठीक है तो 50,000 के लोब में इनका नाम दिखेगा तो जनारदन भानु ने क्या किया इनको धोखे से बुलाया अपने पास कि मैं भी आपको सपोर्ट करना चाहता हूँ मैं सेना में हूँ तो मैं आपको कुछ पैसे की मदद करूँगा और कुछ जो हतियार बगएर है वो भी मैं आपको दूँगा तो अप मिलें मुझसे और यह मिलने के लिए गए तो इनको धोके से जो है गोली मार्दी किसने जनारदन भानु ने और जनारदन भानु एक्शली यह पचाहँजर का लालच है देखो अब पचाहँजर के चक्कर में क्या होता है अंग्रेज तो ठारे अंग्रेज उन्होंने पचाजार देने से बचना चाहरे थे वो तो इन्होंने क्या किया जनारदन भानुक के हुई उपर जो है उल्टा आरोप लगा दिया कि इसे यानि कि अमदुल्ला खां को आपको गिरफतार करना था गोली तुमने क्यों मारी और उन्हीं के हत्या के आरोप में इनको फांसी की सजा हो गई तो देखो जैसा करम वैसा ही फालिन को मिल गया अंततो गत्वा तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों 24 का सही आंसर हो जाएगा अरकार्ट ये आरकार्ट के थे और अगर मैं हैधरा बात की थोड़ी बहुत आप लोगों से बातचित कर लूँ तो दे पर्ठम जो है सैनिक विद्रो कहा जाता है आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर किस बृटिच नेता ने सरपर्ठम 27 जुलाई 1857 को बृटिच संसे में 1857 की क्रांति को राश्ट्य विद्रो कहा ना कि सिपाही विद्रो देखे दोनों में फरक है राश्ट्य विद्रो या और यह जो पामस्टन है, उस समय के बिटेन के पीम थे, कौन थे, पामस्टन, यहां तक सारी बात हैं क्लियर हो गई, और आगे देखिए, उस समय का गवर्नर जनरल जो था, वो लॉर्ड कैनिंग था, उस समय का भारत का गवर्नर जनरल कॉल था, लॉर्ड कैनिंग, और देख शबसे पले विर्जिस कादिर के बारे में जान लेते हैं ये चार साल के राजा थी actually हुआ क्या ना कि लखनौ में जब इनके पिताजी नहीं रहे तो उनके जगह पे विर्जिस कादिर को जो है वहां का वारिस गोसित कर दिया गया लेकिन अंग्रेज तो मानने वाले नहीं थे और इनकी जो माता जी थी उनका नाम का भी जिकर बहुत important है हजरत महल यादर केगा हजरत महल जो है हजरत महल और यह जो है यहाँ पर इन्होंने क्या किया विर्जिस कादिर को जो है यहाँ का उत्राधीकारी घोसित कर दिया इनका असली नाम जो था मुहमद खानम था यादर किया मुहमद खानम और इसका जो सही जवाब हो जाएगा देखिए बक्त खान के नाम से कौन जाना गया यह भी important है तो देखे खान बहादुर को जो है बक जाकर उन्होंने भी सरन ली थी अब बात करते हैं बहादुर साहाज जफर की तो देखे बहादुर साहाज जफर ने जो है दिल्ली का नेत्रितु किया था पूचा यह जा सकता है अंग्रेजों के खिलाब दिल्ली का नेत्रितु किस ने किया था तो देखे यह जो नेत्रित तो सबसे पहले देखो ये question जो है ना प्रारम बें, यहाँ पे तीन वेक्तियों ने जो है यहाँ पे जहासी का नेत्रित किया था, सबसे पहले किस ने किया था, काले खाने किया था, उसके बाद लक्षमन ने किया था, उसके बाद आखरी में रानी लक्षमी भाई को मोर्चा समालना पड़ा था तो याद रखिएगा अगर सबसे पहले प्रारम में कोश्चन पूछ लिया जाए तो कोश्चन को ध्यान से पढ़िएगा आंसर काले खाला लगाना है अब देखिए कुछ और जानकारी आपको मैं बता देता हूँ जैसे कि कई-कई एक्जाम में पूछा बीचा चुका है रानी लक्ष्मी भाई के पती का नाम क्या था तो देखिए इनके पती का नाम क्या है गंगाधर राव एक और fun fact मैं आपको बता देता हूँ जब गंगाधर राव से रानी लक्ष्मी भाई की साधी हुई थी तो इनका उम्र 40 वर्स था और रानी लक्ष्मी भाई की उम्र मात्र 14 साल थी खैर इन लोगों का एक बच्चा भी हुआ और वो बच्चा इस दुनिया में नहीं रहा बहुत कम समय में और गंगाधर राव उस बात से बहुत विचलित हो गए थे याद रखीगा एक और सवाल एक्जाम में पूछा जाता है रानी लक्ष्मी भाई के बारे में कि इनका बच्चपन का नाम मनू था ये भी आपको याद रखना है एक और fun fact वाला question में आपको बता देता हूँ दामोदर राव को जो है दतक पुत्र घोसित किया गया था इनके द्वारा इनों ने जो है दतक पुत्र रखा था दामोदर राव को जिसे अंग्रेजों ने उत्रा धिकारी मानने से मना कर दिया था और इसी वज़ा से जो है अंग्रेज इन से लड़ा ही करने के लिए आ गए थे याद रख लेना है तो जहांसी विद्रों का नेत्रित प्रारम में किस ने किया सबसे पले काले खाने उसके बाद लक्षमन देवराय ने और एसन सेन भी थे लेकिन मजुमदार सहाब कुछ दिनों के काम करने के बाध इन्हों ने अपना इस्तीफा दे दिया था तो राइट अंसर क्या हो जाएगा एस एन सेन इसका क्या होगा सही जवाब हो जाएगा और इन्होंने जो है इन्होंने एक बुक भी लिखी है मैंने आपको बता दिया फिर से रिविजन करके बता दिता हूं 1857 जो रिवॉल्ट है इन्होंने जो है वो बुक लिखी थी एक्जा में देखिये question भी पूछ लिया जाता है गुमा फिरा कर तो इन चीजों को आपको याद रखिएगा और SNCN नहीं कहा था कि जो 1857 की क्रांती हुई है और राष्टियता क्या भाव में पर्थम सोतंतता संग्राम है देखिये topic को चीजों को समझना जरूरी है RC मजुमदार ने जो 1857 की क्रांती है इसे ना पर्थम कहा था ना ही इसे रा पहला राष्टिय सुतंतता संग्राम है question भर-बर के पूछे जाते हैं इन statement से 1857 की क्रांती के बाद भारतिय सेना के नव गठन से सम्मंदित आयोग का नाम क्या था तो देखिए ना इंटर आयोग था नसील ना नील इसका सही जवाब क्या हो जाएगा पील आयोग अब दे और एक सेनिक की अगर मैं बात करूँ तो एक सेनिक यहां पे कौन होता था बिटिसर्स हुआ करता था लेकिन पील आयोग के कमिटी के बाद इसको चेंज कर दिया गया और दो और एक के रेशियो में जो है इसे बना दिया गया यानि कि अब भारतिय सेनिक दो रहेंगे और एक बिटिसर रहेगा यहां तक सारी बाते हो गई अब आगे देखिए कोचीजों को और हम लोग देख लेंगे यह बातें आपको समझ में आ गई और एक आयोग का नाम और है जो इससे समंधित है वो नाम आयोग का क्या है वो मैं आपको बता देता हूं देखिए उस इन चीजों को आपको ध्यान में रखना है चली आगे बढ़ते हैं और चीजों को और डीप में हम लोग समझने की कोशिस करते हैं और देखिए एक और बात है रायल आयोग के बारे में थोड़ी बहुत और जानकारी में लिख देता हूं अभी मुझे याद आ गया रायल आ ठीक है और दूसरे सेना में जो है Britishers और Indian दोनों आपको यहाँ पे मिलेंगे तो एक में जो है Britishers अलग से रहा करते थे और एक में Britishers और Indian दोनों रहा करते थे तो यह बहुत important सवाल बन जाता है 1857 की क्रांती में जनरल हेवलोक, सर हेंरी लॉरेंस और जनरल नील की मिर्थियों कहां पे हुई थी तो इन सभी की मिर्थियों देखे अबद में हुई थी कहां हुई थी अबद में question बार-बार पूछा जाएगा देखे किस तरह से जहांसी का नेत्रितु तो देखे काले खाने किया था शुरू में बाद में लक्षवन देवराव ने और आखरी में रानी लक्षमी भाई ने यहां पे नेत्रितु किया था लेकिन बाद में देखिए हिरोज ने जो है हिरोज जो अंग्रेज था वहाँ पे जहासी पे उन्होंने फिर से कबजा कर लिया और हिरोज नहीं जो है रानी लक्षमी भाई को कहा था कि वो एक माद्र जासी में जो है एक मर्द है जिसने जो है अंग्रेजों का सामना किया था तो ये भी statement exam में पूछा जा चुका है अब बात करते हैं जगदिस्पूर की तो देखिए जगदिस्पूर से जो नेत्रितु करता थे उनका नाम है वीर कुवर्सिंग वीर कुवर्सिंग ने यहाँ पे नेत्रितु किया था विद्रो का लेकिन यहाँ पे देखिए आईकुट आईकुट जो है इन्होंने फिर से जगदिस्पूर पे जो है कबजा कर लिया था अगर अबद की बात करें तो देखिए अबद पर कबजा किस ने किया अबद पे कबजा जो है कैम्प वेल ने किया था इसको भी याद रखना है वित्रों के बाद जो है कैम्प वेल ने यहाँ पे जो है सत्ता समाल ली थी अब आखरी में एक किकमें, अंगरेजों के वियुद किया, देखिए, वो विविशन निकल गया, जिसे अगर मैं बात करूँ, तो विविशन निकल गया, तो इन चीजों को आपको ध्यान में रखना है, तो देखिए उसका नाम क्या था एक मात्र अंगरेज अधिकारी जो था, जिसने 1857 की क्रांती में अंग्रेजों के खिलाब जो है लड़ाई लड़ी उसका नाम है Captain Garden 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 हो गया होगा आपका दिल ये सुनकर तो ऐसे याद रखने है Captain Garden इनका नाम था और इनके दोस्त का नाम अगर आपसे पूछ लिया जाए या फिर मंगल पांडे का दोस्त का नाम कौन था वो अंग्रेज तो आपको याद रखना है मंगल पांडे के ये दोस्त भी थे एक और कोश्चन यहां से पूछा जा सकता है कि British के खिलाब ही कौन सा बिर्टी सर्स हो गया था तो Captain Garden इसका सही जबाब हो जाएगा चलिए अगले सवाल के और अमलग बढ़ेंगे question number 32 1857 की करांती के बाद पील आयोग ने भारतिय उरोपिय सेनिकों का अनुपात कितना कर दिया गया मैंने आपको बताया था देखिए डिटेल में कि पहले कितना हुआ करता था 5 ratio 1 लेकिन बाद में इसे घटा कर क्या कर दिया गया 2 ratio 1 यानि कि 5 इंडियन एक बिरिटिसर्स फिर जो है दो इंडियन और एक बिरिटिसर्स को सामिल कर दिया गया पील आयोग के बाद सही जबाब क्या हो जाएगा option number B आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की हो सारी बातें clear हो गई होगी Lexi Lake देखो सबसे पहले Lexi Lake हुआ क्या है यह है टर्म क्या है यह पहले समझ रो देखिए Lexi Lake का मतलब होता था कि अगर आपने धर्म परिवर्तन किया आपना conversion किया किसी और धर्म में तो आपके जो पिताजी का संपत्ति है वो आपको नहीं मिलेगा लेकिन देखो अंग्रेज कितने चलाख थे अगर आप हिंदू से मुसलिम बनते हो मुसलिम बन जाते हो तो आपका संपत्ति पे कोई अधिकार नहीं होगा वाईशेवर्सा अगर आप मुसलिम हो तो हिंदू बन जाते हो तनवर्ट हो जाते हैं, तो इसका जो है कोई प्रभाब नहीं पड़ेगा, यानि कि कुल जमाबात ये हो गई, आपने धर्म फरिवर्तन कर लिया, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपकी संपत्ति बनी रहेगी, ये कार्तूस वाला जो खेल हुआ था, आपको पता ही होना चाह था, उसमें लोग धर्म को भहुँ जादा भाव दे रहे थे, फिलाल इसका जो सही जवाब हो जाएगा, लक्सी आयोग का पारित हुआ था, तो 1850 में पारित हुआ था, ठीक है, आगे बढ़ेंगे, भारत पर हमारे अधिकार का अंतिमुद्देश, भारत को इसाई राष् लेकिन जो ये चाल्स नेपियर था, ये बहुती चोटा आदमी था, देखो मैं आपको बता रहा हूँ, ये क्यों, क्योंकि ये भारतिय सैनिक को जो है क्या करता था, भाड़े का सैनिक बताता था, ये जो है, ये जो चाल्स नेपियर है, ये क्या करता था, ये जो है, भारत में लोहे वाली बंदूग ब्राउन बेस के अस्थान पर राइफल इन फिल्ड का परियोग करने का निश्चे कहां नहीं लिया गया देखो कोशन कैसे ट्विस्ट में लाया जाता है नहीं लिया गया तो उसका जवाब हो जाएगा बैरकपुर में और इसी के वज़ा से तो क् कार्तूस नहीं चिपाएंगे और जो है कार्तूस को अपने मुझ में नहीं लगाएंगे कार्तूस का परियोग बंद करने की बात की गई थी चलिए आगे बढ़ेंगे 1857 की करांती का जो है गौरखपूर से नेत्रित किस न किया था देखिए जी से गौरखपूर जी से जो है मतूरा का मतूरा का जो है जो है नतत्रित किया था मेरट का कदम शिंग और अगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर 1877 की क्रांती में रानी अवद भाई ने किस छेत्र का जो है नेत्रित्व किया था तो देखे अवंती भाई ने मनीपूर का जो है नेत्रित्व किया था अभी मनीपूर हाल में जो है चर्चा में भी है तो ये सवाल वहां से पूछा जा सकता है तो देखिए इसका सही जबाब क्या हो जाएगा यहां से आप देख पाओगे एक मिनट इसका जो सही जबाब हो जाएगा सौरी वेट ए मिनट यहां से जो है इसका आंसर हो जाएगा रामगड अवंति भाई ने रामगड का नेतरुट किया था अब मैं आपको कुछ और सिंग ने यहां पर नेतरुट किया था और साजा फिरोज सावाद की बात कि करें तो यहां पर देखिए मंद सौर यह जो है मंद सौर ने यहां पर नेतरुट किया था और हर्याना की अगर मैं बात करू तो हर्याना से तूला राम तूला राम ने यहां पर नेतरुट किया इसे आप pen paper पर प्लीज not down करते जाईएगा आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर अगला सवाल देखें क्या है मौल्मी आहमद उल्ला खाने 1857 की करांती को किसे धोके देखो एक्शली सवाल क्या पुछा गया है मौल्मी आहमद उल्ला खान को किसने धोके से मार दिया तो मैंने आपको पढ़ा दिया था कि जो राजा जगरनाथ है इसी का नाम जो है कहीं कहीं आपको जगरनाथ भानू भी दिखेगा इसी यही वो इंसान है जिसने जो है इनको धोके से मार दिया, इनको बुलाया कि मैं सहयोग करूँगा लेकिन इसने जो है उनको गोली मार दिया और बाद में अंग्रेजों ने इसको खुद से फांसी पे चड़ा दिया अब देखिए राजा मान सिंग के बारे में बात करते हैं तो ये भी एक बीविशन था ये सिंध्या के राजा हुआ करते थे और तात्या टोपे को इन्होंने गिरपतार करवाया था देखिए तात्या टोपे के बारे में अगर मैं बात करूँ तो देखिए इनको जो है आखर आखरी आखरी सईट कहा जाता है घाला सँटाऊंताऊंधायTT का प्रहु सब्सक्राइब सिर्टी तो मंगलप trainees है यहाँ तक सारी बातें क्लियर हो गई आगे बढ़ते हैं अगले सवाल क्यों बिजै कुदृत कुझी माया और मिला साची कौन से 1877 की करांती के किस छेतर से सम्बंदी थे तो देखिए इन लोगों ने जो है केरला कार रिप्रेजेंटेशन किया था अगर मैं कोलापूर की बात करूँ कोलापूर की ओर से अन्ना जी फंडविस ने इसको नेतरित किया था सुल्तानपूर की अगर मैं बात करूँ तो हसन खां हसन खां ने यहाँ पर नतरित किया था ठीक है आखरी कोश्चन की और हम लोग बढ़ेंगे आखरी कोश्चन देखो यह है वेलोर क्रांती 1806 में हुई थी और याद रखे गए यह भारत का पहला सैनिक विद्रो था पहला सैनिक विद्रो वेलोर की क्रांती में बलवन तराव फढ़के के दोरा की गई थी क्यों की गई थी देखिए एक अंग्रेज का जो अधिकारी था वो आया और God of Honor देते समय तो उसे जो है यहां की सैनिकों का ड्रेसिंग सैन्स खराप लगा और बहुत सारे सैनिकों के जो है डाढयां और जो धर्म के चिन थे उनसे चीन लिये गए थे हटाने की बात की गए थी जिसके कारण ये करांती हुई थी धर्म को जो है लोगों ने बहुत ही तिर्जकार के रूपसे रखा जिसके कारण ये सारे बिद्रों को देखने को मिल जा तो देखिए मैं ने 40 क अगर आपको चाहिए होगा 20 question और में आप लोगों के लिए लिए आऊँगा तो आप नीचे comment करके part 3 जरूर लिखना तो इसके उपर एक dedicated से वीडियो आ जाए कि part 3 के उपर से तो नीचे part 3 आप लोग लिख दीजेगा वीडियो को आपने यहां तक देखा तो अच्छी बात ह आप इसका part 2 जरूर देख लें जिसका link आपको नीचे comment section में दे दिया गया है वीडियो को यहां तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत सुक्रिया have a good day